नमस्ते दोस्तों, मैं जानता हूं कि आप सबकी पढ़ाई बहुत ही अच्छे से चल रही है। आप रेगुलरली पढ़ाई कर रहे हो, रेगुलरली NCERTs पढ़ रहे हो, रेगुलरली आप रिवीजन कर रहे हो, सब चीज़ें बहुत अच्छे से आपकी चल रही है। उसके साथ साथ आप में से काफ़ी सारे लोगों ने अपने जो भी हम कहेंगे कि आपके जो भी स्टडीज़ है उसको इंटरेक्टिव बना के रखा हुआ है। जैसे कि मैंने आपको पता है कि इनिशिएटिव शुरू किया है ज्योग्राफी के सीरीज से कि टेलीग्राम चैनल जो होता है मेरा, या टेलीग्राम पे जो मेरा ग्रुप है, मैंने एक टेलीग्राम का ग्रुप बना के रखा है जिसमें हम लोगों के डिस्कशंस चलते हैं। डिस्कशंस के अलावा हम वहाँ पे एमसीक्यूज सॉल्व करके हैं, एमसीक्यूज के अलावा आपके डाउट्स भी सॉल्व हो जाते हैं, मैं वहाँ पर्सनली अवेलेबल भी रहता हूँ। और उसके साथ साथ आपको पीडीएफ होना तो आपके लिए टेलीग्राम के मैंने कुछ चैनल भी बना के रखा हुआ है। तो ये चैनल और ये जो ग्रुप है इसको अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए इस वीडियो को और वहाँ पे आपको लिंक मिलेगी, उस लिंक पे क्लिक कीजिए और आप अभी ही अपने स्टडी को इंटरेक्टिव बनाइए। जैसे कि हम एक क्लास के NCERT को पढ़ रहे थे और अब तक हम दो चैप्टर्स को कंप्लीट कर चुके हैं। दो चैप्टर्स के बाद आज हम थर्ड चैप्टर को पढ़ने वाले हैं और ये थर्ड जो चैप्टर है इसको हम थोड़ा और डिटेल में जिस तरह से अभी तक हम पढ़ रहे थे वैसे ही हम इसको और भी डिटेल में कवर करेंगे। उसके साथ साथ आपको ये भी पता है कि मैं इन बिटवीन द लेक्चर्स आपको कुछ क्वेश्चन पूछते रहता हूँ, उस क्वेश्चन के आंसर आप करते भी और वो क्वेश्चन के आंसर अगर आप करोगे कमेंट सेक्शन में आपको जाके उस क्वेश्चन के आंसर देना है। अगर आप उसके कमेंट सेक्शन में आंसर दोगे तो आप लोगों का बहुत अच्छे से फायदा होगा, आपकी स्टडीज जो है और इफेक्टिव बनेगी और बाकी लोगों की भी आप हेल्प करोगे। तो चलिए देखते हैं कि पिछला जो मेरा लेक्चर था उसमें किसने किसने मेरे क्वेश्चंस के आंसर दिए। जिन्होंने मेरे क्वेश्चन के आंसर दिए उनका नाम है रोहित कन्हाके जी और हम कहेंगे स्नेहा समंतरे जी। तो ये दोनों के जो आंसर्स है वो जो उन्होंने कमेंट सेक्शन में लिखी है, चलिए देख लेते हैं वो कौन से हैं। तो यहाँ पे यही वीडियो था वो geography NCERT eight class chapter number two, उस पर देखेंगे तो स्नेहा जी ने हमें जो आंसर दिया है वो वहाँ पे उन्होंने सब्सटीट्यूट बताया हमें डाइक्लोफेनाक क्या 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 है। उसके अलावा हमने उन्होंने बताया है कि सॉइल के टाइप्स कौन कौन से हैं वो भी बताया और उन्होंने प्लांट के यूजेस भी बताए। इन्होंने जो कमेंट में लिखे हुए इन्फॉर्मेशन है इसको अच्छे से आप सभी लोग पढ़िएगा, बहुत ज़्यादा काम किए और हो सके तो उसे नोट डाउन करने की कोशिश कीजिएगा, अपने नोट्स में नोट डाउन कोशिश नहीं नोट डाउन ही कीजिएगा। तो बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन हम तक स्नेहा जी ने पहुँचे, बहुत बहुत शुक्रिया स्नेहा जी इतनी हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन हम तक पहुँचाने के लिए। दूसरा हमें जो देखने मिलते हैं कमेंट वो है रोहित जी के, जिन्होंने हमें यहाँ पे सब्सटीट्यूट ऑफ डाइक्लोफेनेक बताया हुआ है। उन्होंने इंडियन सॉइल टाइप्स बताए हुए हैं, alluvial, black soil, red soil, laterite, desertic soil, mountainous soil, ये पूरे के उन्होंने हमें कुछ एक यानी हम कहेंगे कुछ डिस्क्रिप्शन भी उन्होंने दी है, कुछ इन्फॉर्मेशन भी उन्होंने दी है। तो ये भी इन्फॉर्मेशन आप लोग देखिएगा, अपने नोट्स में लिखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो रोहित जी ने भी हम तक पहुंचाई है। तो बहुत हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन हम तक पहुंचाने के लिए रोहित जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। तो यहाँ पे हम रोहित जी का और स्नेहा जी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें इतनी हेल्प की इन्फॉर्मेशन पहुंचाने के लिए। तो चलिए आज का जो लेक्चर है जिसमें हम थर्ड चैप्टर को पढ़ने वाले उसकी शुरुआत करें। तो आपका जो थर्ड चैप्टर है आज के NCERT का, उसका नाम है mineral and power resources. Mineral and power resources जो चैप्टर है इसमें जो शुरुआत होती है कहानी से, आपको तो पता है NCERT की शुरुआत ज़्यादातर स्टोरीज से की जाती है।
सो, आज के एनसीईआरटी की जो शुरुआत होती है उसमें कहानी में हम कहेंगे वो है किरी के बारे में। किरी जो है ये एक लड़की है जो सुकांत नाम का जो एक लड़का है उसके जगह पे विजिट कर रही है, उसके नेटिव प्लेस को विजिट कर रही है, वो है धनबाद में। किरी जो है ये बहुत अमेज हो गई है एक चीज़ देख के कि बहुत सारा एरिया जो है वो ब्लैक हो चुका है। वो सुकांत को पूछती है, Sukant why is this place so black and dusty? जब वो पूछती है तो यहाँ पे सुकांत आंसर देता है कि this is because of the coal mines nearby. तो धनबाद जो है उसके पास कोल माइंस है, ये तो आपको पता ही है। तो यहाँ कोल माइंस होने के कारण ये ब्लैक हो चुका है। Do you see the trucks, है ना, ये जो ट्रक आप देख रहे हैं ये मिनरल कोल को लेके जा रहे हैं। ये सुकांत आंसर देता है किरी को। तो फिर किरी पूछती है what are the minerals. Sukant कहता है have you ever seen a baker baking biscuits. तो बहुत अच्छा देखिए कितने अच्छे एग्जाम्पल के साथ बता रहा है सुकांत। वही कहता है कि क्या कभी किसी बेकर को बिस्किट्स बेक करते हुए देखा है, उसमें फ्लोर, मिल्क, शुगर और समटाइम एग्स जो है उसको एक साथ मिक्स किया जाता है। तो जब हम इसे खाते हैं, ये बेक बिस्किट खाते हैं, तो आपको क्या इंग्रेडिएंट सेपरेटली दिखते हैं? कुछ नहीं दिखते हैं। वैसे ही जैसा बिस्किट होता है, there are number of things that you can not see. जैसे हम कहेंगे rocks in this earth have several materials called minerals mixed in them. तो हमें तो सिर्फ रॉक दिखते हैं, बट उसमें अलग अलग तरह के मिनरल्स भी मिक्स किए गए। कितना अच्छा आंसर दिया है यहाँ देखिए जो सुकांत है उन्होंने उन्होंने ये भी कहा कि ये जो मिनरल्स होते हैं ये स्कैटर्ड है अर्थ के रॉकी क्रस्ट में, ये फैले हुए हैं, स्कैटर्ड है पूरी तरह से, है ना, तो अलग अलग जगह बिखरे हुए हैं, ये कहते हैं सुकांत। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया है मिनरल्स को बिस्किट के साथ जोड़ के। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो जैसे हम इस टॉपिक में मिनरल और पावर रिसोर्सेज पढ़ रहे हैं, तो यहाँ हम मिनरल की स्टडी करेंगे और कुछ पावर के रिसोर्सेज देखने वाले। बहुत इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी होगी, आने वाले बहुत सारे एनसीईआरटीज का ये बेसिक नॉलेज आपको बना के देगी। यहाँ पे इसको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी मिनरल की एक डेफिनेशन यहाँ पे दी है, कोई भी नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस होता है जिसका कोई डेफिनाइट केमिकल कंपोजिशन होता है उसे मिनरल कहा जाता है। यानी उसमें कुछ कुछ तरह के केमिकल्स होते हैं उसको मिनरल कहा जाता है। और हम कहेंगे नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस होता है। मिनरल जो होते हैं ये इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होते, हर जगह एक जैसा उनका डिस्ट्रीब्यूशन आपको नहीं दिखता है। और हम ये भी कहेंगे कि वो पर्टिकुलर एरिया में रह सकते हैं या फिर हम कहेंगे रॉक फॉर्मेशंस में आपको मिल सकते हैं। ये सब चीज़ें आपको देखने मिलती हैं। कुछ मिनरल्स जो होते हैं they found in area which are not easily accessible, है ना। जैसे हम कहेंगे आर्कटिक ओशन में भी कुछ है, एंटार्क्टिका में कुछ है। और जो होती है उसके अगर आप नॉर्थ पोल साउथ पोल में जाओगे तो ईजिली एक्सेसिबल नहीं है, उस एरिया में आप ईजिली एंटर नहीं हो सकते। वहाँ पे आपको काफ़ी सारे मिनरल्स देखने मिलते हैं। मिनरल्स जो होते हैं ये अलग अलग टाइप्स ऑफ जियोलॉजिकल एनवायरनमेंट्स में बनते हैं।
उसके अलावा अलग अलग कंडीशंस में बनते हैं हर मिनरल, और देखा गया तो they are created by natural process without any human interference, है ना। तो ह्यूमन के इंटरफेरेंस की ज़रूरत ही नहीं है मिनरल्स बनाने के लिए। मिनरल जो होते हैं वो अपने आप नेचुरल प्रोसेसेस ही बनाती हैं, और हम ये कहेंगे कि उसको आइडेंटिफाई किया जाता है उनकी अलग अलग जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है, जैसे कि अलग अलग कलर है उनका, अलग अलग डेंसिटी है उनकी, अलग अलग हार्डनेस है, कोई बहुत ज़्यादा हार्ड है, कोई कम हार्ड है, कोई थोड़ा सा सॉफ्ट देखने मिलता है, और उनकी केमिकल प्रॉपर्टी भी अलग अलग है, जैसे कि सॉल्युबिलिटी, कुछ कुछ सॉल्युबल होते हैं पानी में या फिर किसी भी लिक्विड में घुल मिल घुल मिल जाते हैं, तो कुछ कुछ जो होते हैं वो हम कहेंगे कि सॉल्युबल नहीं होते हैं। ऐसे अलग अलग हम कहेंगे फिजिकल प्रॉपर्टी से और केमिकल प्रॉपर्टी से हम उन्हें आइडेंटिफाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे बहुत अच्छी एक बात कही है, डू you know salt जो है आपके खाने में जो है और ग्रेफाइट जो आपके पेंसिल में है, ये भी मिनरल्स ही हैं, देखा गया तो है ना। देखिए कितनी अच्छी अच्छी बातें आपको पता चलती हैं एनसीईआरटी के साथ। ये अर्थ हंसती हुई कितनी अच्छी लगती है। मैं तो जब भी अर्थ को हंसता हुआ देखता हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है। हम अर्थ को रुलाते रहते हैं एनवायरनमेंट को ख़राब करके, जो बिल्कुल अच्छी फीलिंग नहीं देती है। अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ मिनरल्स। मिनरल्स के अगर टाइप्स देखे गए तो यहाँ बहुत अच्छा एक उन्होंने फ्लो चार्ट दिया हुआ है। मिनरल्स दो टाइप्स में डिवाइड किए जाते हैं, मेटालिक और नॉन मेटालिक। उसी के अलावा मेटालिक को फेरस और नॉन फेरस में भी डिवाइड किया जाता है। एक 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 चीज़ के बारे में यहाँ पढ़ेंगे। तो सबसे पहले ये बता दूँ कि अगर देखा गया तो तीन हज़ार से ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट मिनरल्स इस अर्थ में है। विश्वास नहीं होता है, but on the basis of composition minerals को क्लासीफाई किया गया है मेटालिक में, नॉन मेटालिक मिनरल्स में। अब मेटालिक क्या होते हैं देखते हैं। बहुत अच्छा ये फ्लो चार्ट, ये फ्लो चार्ट बनाया, देखिए आप भी अपने नोट्स में बना के रखिए, बहुत काम आएगा आपको आगे। जितने भी आप फ्लो चार्ट्स बनाते चल रहे हैं मेरे साथ साथ, वो बहुत काम आने वाले हैं आपको, बहुत बेहतरीन बना लगते हैं वो पढ़ने में। अगर देखा गया तो मेटालिक जो होते हैं वो मिनरल्स ऐसे होते हैं जिसमें मेटल होता है, और वो भी रॉ फॉर्म में। मेटल्स जो होता है वो क्या होते हैं, तो वो हार्ड सब्सटेंसेस होते हैं जो कि हीट और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकते हैं। They are good conductor of heat and electricity. आपको पता है जो मेटल होते हैं वो गर्म भी होते हैं, हीट हो कंडक्ट करते हैं, उसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी के भी गुड कंडक्टर होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को भी पास कर सकते हैं। उनमें कैरेक्टरिस्टिक कैसी होती है मेटल में, वो लोस्टर और शाइनी होते हैं ना, लोस्टर या फिर हम कहेंगे शाइनी लगते हैं थोड़े से, तो ये हो गया। जैसे आयरन और हो गया, आयरन ओर हो गया, बॉक्साइट हो गया, मैंगनीज हो गया, और are the some are some of some examples of metallic minerals. Metallic minerals जो होते हैं वो अगर देखा गया तो फेरस और नॉन फेरस होते हैं। तो नाम से ही पता चल रहा है, फेरस की अगर बात की जाए तो आयरन से जुड़े हुए चीज़ें, फेरस मिनरल्स जो होते हैं जैसे आयरन ओर हो गया, मैंगनीज हो गया या क्रोमाइट्स हो गए, जिसमें आयरन होता है उसको फेरस मेटेलिक मिनरल्स कहा जाता है।
और नॉन फेरस यानी वो मिनरल जिसमें आयरन नहीं होता है, बट उसमें बाकी मेटल्स होते हैं जैसे गोल्ड है, सिल्वर है, कॉपर है, या फिर हम कहेंगे कि लेड है। इन सब में आपको आयरन नहीं देखने मिलता है। ये non metallic, non ferrous metallic minerals होते हैं। तो आपको पता चल गया फेरस और नॉन फेरस। फेरस में आयरन होता है, नॉन फेरस में आयरन नहीं होता है। बहुत सिंपल। अब यहाँ पे आपने मेटालिक देख लिया, फेरस देख लिया, नॉन फेरस देख लिया, मिनरल देख लिया, चार डेफिनेशंस तो आपको क्लियर हो गई। अब नॉन मेटालिक क्या होते हैं ये देखते हैं। नॉन मेटालिक की अगर बात करें तो नॉन मेटालिक मिनरल्स ऐसे मिनरल होते हैं जिसमें मेटल्स नहीं होते हैं। जैसे हम कहेंगे लाइमस्टोन हो गया, माइका हो गया, जिप्सम हो गया, ये कुछ एग्जाम्पल ऐसे मिनरल्स के। और मिनरल्स जैसे कि फ्यूल हो गए, कोल, पेट्रोलियम हो गए, ये भी नॉन मेटालिक मिनरल्स हैं। तो नॉन मेटालिक मिनरल्स आपको यहाँ पे देखने मिलते हैं और मेटालिक भी देखने मिलते हैं, जिसमें मेटल है वो मेटालिक, जिसमें मेटल नहीं वो नॉन मेटालिक, जिसमें आयन है वो फेरस, जिसमें आयन नहीं वो नॉन फेरस, है ना। तो बहुत सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं जो आपको याद रखने में आसान है। यहाँ पे देखिए बहुत बेहतरीन चीज़ लिखी है, डू you know जो रॉक होता है is an aggregate of one और मोर मिनरल्स, है ना। तो रॉक में एक या एक से ज़्यादा मिनरल्स देखे जाते हैं, बट उसमें कोई डेफिनाइट कंपोजिशन नहीं होता है मिनरल्स का कि ये परसेंटेज इतना ही रहेगा, ऐसा रहेगा, वैसा रहेगा, या फिर हम कहेंगे कि जो भी यहाँ पे हमने देखा, जैसे यहाँ पे हम देख रहे हैं ना कि अलग-अलग जो भी प्रॉपर्टीज़ है या फिर जो भी चीज़ें हैं, ऐसे इसमें अलग-अलग मिनरल्स जो है उनका एक फिक्स कंपोजिशन नहीं देखने मिलता है, डेफिनेट कंपोजिशन नहीं देखने मिलता। Rock from which minerals are mined known as ores, ये भी याद रखिएगा। यहाँ एक वर्ड आया ओर, ओर यानी रॉक में से जो आप मिनरल निकालते हो उसको ओर कहते हैं। आयरन ओर जो होगा वो एक रॉक ही होगा, उसमें से आप आयरन को निकालोगे तो आयरन निकलेगा। तो ऐसे ओर्स होते हैं। Although more than 2800 types of mineral have been identified, है ना, इतने ज्यादा है, 2800 मिनरल्स अब तक देखे गए हैं। Only about hundreds are considered as ore minerals, है ना। तो पत्थर में से निकलने वाले जो ओर होते हैं, तो रॉक जो होते हैं उसमें से जो निकलते हैं उन्हें हम कहा जाता है, जिनको माइनिंग करते हैं वो ओर्स है। तो ओनली अबाउट 100 ही हम ओर मिनरल्स देखे जा रहे हैं, उतने की ही अब तक माइन हमें हमने की है, उतने ही मिनरल्स के माइनिंग हमने की है। ये सब चीज़ें आपको पता चलती है। तो देखिए कितनी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाती है। आगे अगर आएंगे तो देखिए एक और फ्लो चार्ट मिल रहा है, इसे भी आप बना के रखिएगा अपने कॉपीज में या नोट्स में, बहुत काम का है। Minerals can be extracted by mining, drilling और क्वारिंग। अब एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल तीन तरह से किया जा सकता है, एक माइनिंग करके, दूसरा ड्रिलिंग करके, तीसरा क्वारिंग करके। माइनिंग दो तरह से हो सकती है, ओपन कास्ट माइनिंग या शाफ्ट माइनिंग, है ना। तो ये बहुत अच्छा एक फ्लो चार्ट, और ये आगे आप माइनिंग पढ़ते, ड्रिलिंग पढ़ते, क्वारिंग पढ़ते, बट आपको इसका मीनिंग आगे अगर डायरेक्ट आगे के एनसीईआरटीज पढ़ते तो मीनिंग ढूंढते रहने पड़ते हैं। बट अगर देखोगे ये एनसीईआरटीज आपको कितनी बेहतरीन इंफॉर्मेशन दे रही है। जो प्रोसेस होती है जिससे आप मिनरल को बाहर निकाल सकते हो रॉक से, जो अर्थ के सरफेस के अंदर है, उसे माइनिंग कहा जाता है। मिनरल्स जो होते हैं जो शैलो डेप्थ पे होते हैं है ना। तो हम कहेंगे कि जो थोड़ा डेप्थ में होते हैं बट बहुत ज़्यादा नहीं, उसको आप इजीली लेयर को निकाल के निकाल सकते हो, है ना। तो बहुत ज़्यादा डीप में नहीं होगे तो आप इजीली निकाल सकते हो उसे। तो हम यही कहेंगे कि रॉक के अंदर से निकालना उसको माइनिंग कहते हैं। अगर हम कहेंगे इसी को तो माइनिंग में जैसे आपको क्या कहा मैंने कि जो मिनरल्स है, रॉक्स है, जो अर्थ के सरफेस के अंदर है, उसको आप अंदर से जब निकालोगे तो उसको माइनिंग कहेंगे। बट अगर शैलो डेप्थ पे है, बहुत अंदर नहीं है, तो सरफेस निकाल लो लेयर और आपको वहां से वो मिनरल निकल जाएंगे, इसको ओपन कास्ट माइनिंग कहा जाता है। अब डीप बोर्स जो होंगे आपको डेप्थ तक जाना पड़ेगा, इनको शाफ्ट्स कहा जाता है, ठीक है। तो डीप में अगर ज़्यादा हो गया, अगर शैलो डेप्थ पे होंगे, ऊपर ऊपर होंगे तो आप सरफेस निकाल दो, निकल जाएंगे, इसको हम ओपन कास्ट माइनिंग कहते हैं। और शाफ्ट जो होते हैं वो डीप पे होते हैं। इसको अगर देखा गया have to be made to reach mineral deposits that lie at great depths, और इसे शाफ्ट माइनिंग कहते हैं। तो माइनिंग से क्या निकाल रहे हैं, जो अंदर दबे हुए रॉक से वहां, वहां से आप निकाल रहे हो मिनरल्स को। तो उसमें दो तरह के होते हैं, शैलो के लिए ओपन कास्ट माइनिंग और डीप जो है उसके लिए शाफ्ट माइनिंग। बहुत अच्छी और बातें पता चली। उसके बाद आ, आते हैं आगे, तो ये ड्रिलिंग क्या होते हैं। पेट्रोलियम और नेचुरल गैस जो होते हैं वो हम कहेंगे occur far below the earth surface, वो तो और नीचे होते हैं। हम कहेंगे डीप वेल्स जो है उसके लिए बोर करने पड़ते हैं, बहुत डीप में ऐसा गड्ढा बनाना पड़ता है। तो ये जो बोर किए जाते हैं उनको बाहर निकालने के लिए इसको ड्रिलिंग कहा जाता है। आपने अपने घर पे ड्रिलिंग की होगी, देखिए आप इस तरह से कोई गड्ढा कर रहे हैं, तो उसी तरह से अगर यहाँ पे बहुत ज़्यादा डीप में तो गड्ढा करके निकालना होगा। देखिए इस तरह से ड्रिलिंग होती है ऑयल की। मिनरल्स जो होते हैं that lie near the surface are simply dug out by the process known as quarrying, है ना। तो मिनरल जो है जो सरफेस के एकदम पास है उनको सिर्फ गड्ढा खोद के निकालना है, है ना। अगर सरफेस में ही दबे हुए हैं तो माइनिंग करेंगे, अगर बहुत डीप में है तो ड्रिलिंग करेंगे, और सरफेस में ही वो डिग करके थोड़ा सा गड्ढा खोद के निकाल सकते हैं तो थोड़ा सा गड्ढे के लिए कॉरिंग करना पड़ता है। लेयर नहीं हटाना, लेयर हटाना यानी माइनिंग, बट गड्ढा करके निकालना इज कॉरिंग और या फिर ड्रिलिंग। ड्रिलिंग ज़्यादा डेप्थ में और कॉरिंग जो होते हैं वो सरफेस के आसपास के लिए, ये आपको देखने मिलते हैं। तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं ये सब चीज़ें। तो <clears throat> ये यहाँ पे तीन तरह के एक्सट्रैक्शन मिनरल के हो सकते हैं, माइनिंग के थ्रू, ड्रिलिंग के थ्रू और कॉरिंग के थ्रू। माइनिंग जो होता है उसमें और दो माइनिंग होती है, ओपन कास्ट माइनिंग और शाफ्ट माइनिंग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मिनरल्स के यहाँ पे उन्होंने कुछ डिस्ट्रीब्यूशन हमें दिए हुए हैं। चलिए मिनरल्स के डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन जब मिनरल्स के देखा गया तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि मिनरल्स जो होते हैं वो अलग-अलग तरह के रॉक्स में देखे जाते हैं। कुछ जो होते हैं वो इग्नियस रॉक्स में देखने मिलते हैं। मैं आपको ऑलरेडी इग्नियस रॉक कैसे बनते हैं ये भी बता चुका हूँ, पिछले कुछ NCERTs में मेटामॉर्फिक कैसे बनते हैं ये बता चुका हूँ, सेडिमेंट्री बता चुका हूँ। तो कुछ जो है वो इग्नियस रॉक्स में है, तो कुछ मेटामॉर्फिक रॉक में है, तो कुछ सेडिमेंट्री रॉक में है। इसका नॉलेज आपको देखिए पहले से NCERTs देखते रहना पड़ता है, तब आपको हर चीज़ का नॉलेज होता है। ये सब चीज़ें हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, फिर से डिस्कस करेंगे तो हमारा काफ़ी टाइम वेस्ट हो जाएगा कि सेडियस, यहाँ पे हम कहेंगे कि सेडिमेंट्री रॉक क्या होता है, या फिर हम कहेंगे कि मेटामॉर्फिक क्या होता है, इग्नियस क्या होता है। तो ये सब आपको यहाँ पे पता चलता है। जनरली मेटेलिक मिनरल्स जो होते हैं वो इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक में आपको देखने मिलते हैं, बड़े बड़े प्लेट्यूज में।
याद रखिएगा, मेटालिक मिनरल्स आपको इग्नियस या मेटामॉर्फिक में देखने मिलते हैं। आयरन ओर जो होता है नॉर्थ स्वीडन की बात करें, या फिर कॉपर और निकेन जो है वो ऑन्टेरियो में जो है उसकी बात करें, या फिर कनाडा में की बात करें, आयरन निकेल क्रोमाइट्स या प्लेटिनम की अगर बात करनी है तो साउथ अफ्रीका की बात करें, ये सब वो जगह है जहाँ पे ये मिनरल्स देखे जाते हैं इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक में। देखिए तो हम यही कह रहे हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन जो है मिनरल का वो अलग अलग जगह पे डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं। आपको अभी ही वीडियो को पॉज कीजिए जल्दी और अपनी जो भी एटलस है मैप बुक है उसको लेके आइए, और अब जो जो मैं बोलने वाला हूँ वर्ल्ड मैप ओपन कीजिए और वो वो लोकेशन वहाँ पे देखते हुए चलिए। आपको ये देखते हुए चलना है ताकि आपके माइंड में सब कुछ सेट हो जाए कि कहाँ पे क्या है। सेडिमेंट्री रॉक के जो फॉर्मेशंस होते हैं वहाँ पे अगर देखा गया तो प्लेन्स और यंग फोल्ड माउंटेन्स जो होते हैं उसमें नॉन मेटेलिक मिनरल्स जैसे लाइमस्टोन देखने मिलते हैं। तो जैसे मैंने कहा कि जो इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक है उसमें मेटेलिक मिनरल्स देखने मिलते हैं, और जो सेडिमेंट्री रॉक जो है उसमें आपको नॉन मेटेलिक मिनरल जैसे लाइमस्टोन देखने मिलते हैं। लाइमस्टोन डिपॉजिट जो होते हैं वो आपको कॉकेसस में देखने मिलते हैं जो कि फ्रांस में है, या फिर मैंगनीज डिपॉजिट्स जो होते हैं वो आपको जॉर्जिया में देखने मिलते हैं और यूक्रेन में देखने मिलते हैं। फॉस्फेट्स के बेड्स जो है वो आपको अल्जीरिया में देखने मिलते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल्स है जो लाइमस्टोन यानी हम कहेंगे नॉन मेटेलिक मिनरल्स के हैं। मिनरल फ्यूल्स जो है जैसे कि कोल हो गया या पेट्रोलियम हो गया, ये भी आपको सेडिमेंट्री स्टार्टा में ही मिलते हैं, सेडिमेंट्स में ही मिलते हैं। तो आपको ये चीज़ें पता चल गई है कि मेटामॉर्फिक में क्या मिलता है और इग्नियस में, और आपको ये भी पता चल गया कि सेडिमेंट्री में क्या कौन से मिनरल्स मिलते हैं। अब देखिए बहुत अच्छी बात कही गई है, you can always tell if a rock contains copper because then rock looks blue in colour. ये याद रखिएगा, अगर आपको ये देखना है कि कॉपर है या नहीं किसी रॉक में, तो वो रॉक अगर ब्लू कलर का दिख रहा है तो आप समझ जाइएगा उसमें कॉपर है। <coughs> एक्सक्यूज मी। उसके बाद हम आते हैं एशिया। अब यहाँ पे देखिए, जैसे मैंने आपको मैप देखने बोला था उसी तरह का मैप आपको यहाँ पे भी दिखाया गया है। हम एशिया की बात करें तो ये जो आपको कॉन्टिनेंट दिख रहा है ये, ये एशिया कॉन्टिनेंट है। इसमें चाइना और इंडिया जो है इसमें लार्ज आयरन ओर डिपॉजिट्स आपको देखने मिलते हैं। कॉन्टिनेंट्स जो है produces more than half of the world's tin. ये जो है एशिया में आपको वर्ल्ड में पूरा जितना वो टिन है उसमें का आधे से ज़्यादा टिन तो एशिया में ही है, और लार्जेस्ट आयरन ओर्स जो होते हैं वो चाइना और इंडिया के पास है। ये आपको देखने मिलता है एशिया में, ठीक है। तो हम यहाँ पे देखेंगे, उन्होंने जैसे बताया, देखिए आयन को इस तरह से दिखाया, तो ये आपको दिख रहे हैं आयन यहाँ पे है, यहाँ पे, यानी एशिया में देखिए कितने आयन भरे हुए हैं। ये अफ्रीका वाला छोड़ दीजिए, ये एशिया वाला ही देखिए, ये पूरा ये आयन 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 आयन, काफ़ी सारे आयन्स देखने, आयन और देखने मिल रहे हैं। बहुत अच्छी बात है ये। तो डिस्ट्रीब्यूशन जो आयन और कॉपर और बॉक्साइट के आपको देखने मिलती है। चाइना, मलेशिया और इंडोनेशिया जो है वो वर्ल्ड के हम कहेंगे जो लीडिंग टीन प्रोड्यूसर्स है उसमें से ये मेन तीन कंट्रीज हैं, चाइना, मलेशिया और इंडोनेशिया।
चाइना जो होती है also leads in production of lead. China lead का भी बहुत अच्छा प्रोडक्शन करती है, एंटीमोनी या फिर टंगस्टन का भी बहुत अच्छा चाइना जो होती है वो प्रोडक्शन करती है। एशिया जो होती है उसमें डिपॉजिट्स हैं मैंगनीज के या फिर हम कहेंगे बॉक्साइट के, निकल के, जिंक के और कॉपर के, ये सब आपको देखने यहाँ पे मिलते हैं। तो ये हो गई कुछ इन्फॉर्मेशन अबाउट एशिया। हमने एशिया में डिस्ट्रीब्यूशन देखा, अब हम देखते हैं यूरोप में। यूरोप की अगर बात करें तो सबसे पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि जो Europe is the leading producer of iron ore in the world, है ना। वर्ल्ड में ये भी एक लीडिंग प्रोड्यूसर ही है, यहाँ पे भी आयरन ओर बहुत अच्छे देखने मिलते हैं। देश की अगर बात करें तो रशिया है, यूक्रेन है, स्वीडन है और फ्रांस है। इनकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे लार्ज डिपॉजिट्स है आयरन ओर के। मिनरल डिपॉजिट्स की बात करें तो कॉपर हो गया, लेड हो गया, जिंक हो गया, मैंगनीज हो गया, निकल हो गया, ये सब भी आपको ईस्टर्न यूरोप और यूरोपियन रशिया में आपको देखने मिलते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यही वो मैप है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आयरन जो है ये यूरोप वाले रीजन में भी काफ़ी अच्छे से आपको देखने मिल रहा है। यूरोप वाला रीजन, यहाँ पे भी आपको आयरन देखने मिल रहा है, आयरन है, आयरन, आयरन, ये सब आपको देखने मिल रहा है। तो यहाँ पे भी आयरन काफ़ी अच्छा है, जैसे इंडिया में है, चाइना और ये सब जगह पे आपको देखने मिलता है। तो काफ़ी सारे अच्छे इसमें अगर हमें देखने मिलते हैं ये जितने भी हैं आयरन वो। यूरोप को हमने देख लिया। बहुत अच्छी एक और यहाँ पे बात की है, स्विट्जरलैंड जो होते हैं no known mineral deposit in it. Switzerland एक ऐसी जगह है जहाँ पे मिनरल डिपॉजिट्स ही नहीं है। कितनी अलग सी बात है, सोचिए स्विट्जरलैंड के बारे में। अब आगे अगर हम आते हैं तो नॉर्थ अमेरिका की बात की गई है। नॉर्थ अमेरिका में मिनरल डिपॉजिट जो है नॉर्थ अमेरिका में वो लोकेटेड है तीन जोन्स में। एक है कैनेडियन रीजन में, आपके सामने अपने मैप बुक्स हैं, आप, आप मैप बुक में हर चीज़ को देख रहे हैं, ये मुझे पता है, और अच्छे से जो जो चीज़ें आप पढ़ रहे हो उसको लिखते हुए चलिएगा अपने नोट्स में एक एक लाइन में कि आपने क्या क्या पढ़ा, एटलीस्ट ये तो भी लिखते चलिएगा। मिनरल डिपॉजिट्स जो होते हैं वो अगर देखा गया नॉर्थ अमेरिका में तो वो तीन जोन्स में है, एक कैनेडियन रीजन में north of the Greater Lakes वहाँ पे, दूसरा एपलेशियन जो रीजन होता है वहाँ पे, और तीसरा माउंटेन रेंजेस जो है वेस्ट के वहाँ पे आपको देखने मिलता है। ये है नॉर्थ अमेरिका, यहाँ पे आपको देखने मिलता है। नॉर्थ अमेरिका में आपको यहाँ पे कुछ आयरन ओर्स देखने मिलते हैं। यहाँ पे आपको आयरन ओर्स यहाँ पे आपको mineral deposit, sorry mineral deposit देखने मिलते हैं। आयरन ओर, निकल और गोल्ड, यूरेनियम और कॉपर जो होते हैं ये आपको कैनेडियन शील्ड रीजन में देखने मिलते हैं, कनाडा के आसपास। कोल जो होता है एपलेशियन रीजन में आपको देखने मिलता है। उसके अलावा वेस्टर्न कॉर्डिलेरस जो कॉर्डिलेरास जो है वहां पे अगर हम देखें तो वहां पे कॉपर है, लेड है, जिंक है, गोल्ड और सिल्वर आपको देखने मिलते हैं। ठीक है, तो आपको उन्होंने एक्टिविटी दी, आइडेंटिफाई द कैनेडियन शील्ड, दूसरी बात the Appalachians, western Cordilleras, Lake Superior with the help of an atlas. अभी एटलस में आपको ढूंढ के निकालने हैं, ठीक है, आप एटलस में सब चीज़ें देख रहे हो, यही मुझे पता होता है, तो यही मैं यहाँ पे समझते हुए चलता हूँ। ये भी आपको यहाँ देखने मिलता है।
अब हम साउथ अमेरिका की बात करते हैं। साउथ अमेरिका की अगर बात की तो यहाँ पे आपको साउथ अमेरिका देखने मिल रहा है। साउथ अमेरिका को आप मैप पे भी देखेंगे, ब्राजील जो है ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है हाई ग्रेड आयरन ओर का पूरे वर्ल्ड में। अगर देखा गया तो चिले जो है या पेरू जो है are leading producers of copper, ये भी आपको देखने मिलते हैं। ब्राजील और बोलिविया जो है ये वर्ल्ड के लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है टिन में। साउथ अमेरिका जो है ये भी बहुत बड़े लार्ज डिपॉजिट्स रखता है अपने साथ, गोल्ड, सिल्वर, जिंक, क्रोमियम हो गया, मैंगनीज हो गया, बॉक्साइट हो गया, माइका हो गया, प्लेटिनम हो गया, एस्बेस्टोस हो गया और डायमंड हो गया। कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें देखे साउथ अमेरिका में। मिनरल ऑयल जो आपको देखने मिलता है वो वेनेजुएला में या अर्जेंटीना में, चिली में या फिर हम कहेंगे पेरू में और कोलंबिया में आपको देखने मिलता है। ये है साउथ अमेरिका। बहुत सारे मिनरल्स आपको देखने मिल रहे हैं, मिनरल ऑयल भी देखने मिल रहे हैं। देखिए मिनरल ऑयल ऐसे ट्राइंगल से यहाँ पे दिखाया गया है। उसके बाद अफ्रीका की तरफ आते हैं। ये जो आपको देखने मिल रहा है ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट है। अफ्रीका कॉन्टिनेंट में भी बहुत सारे मिनरल्स देखने मिलते हैं। अफ्रीका की अगर बात करें तो Africa is a rich in mineral resources. It is world's largest producer of diamond, gold and platinum. सबसे ज़्यादा यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं। पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा डायमंड, गोल्ड और प्लेटिनम की बात करें तो अफ्रीका में ही देखने मिलते हैं। साउथ अफ्रीका हो गया, जिम्बाब्वे हो गया, जायर हो गया, या फिर हम कहेंगे ये लार्जेस्ट लार्ज पोर्शन जो है वर्ल्ड के गोल्ड का वो इनके पास ही है। बाकी मिनरल्स जो अफ्रीका में आपको देखने मिलते हैं वो है copper, iron ore, chromium, uranium, cobalt हो गया या बॉक्साइट हो गया। ऑयल जो होता है ये भी आपको नाइजीरिया, लीबिया या फिर एंगोला में देखने मिलता है। तो अफ्रीका में देखिए कितनी सारी चीज़ें आपको देखने मिलती है। मिनरल ऑयल भी है, मिनरल्स भी है, कोल भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको दी है। ऑस्ट्रेलिया को पहले पढ़ लेते फिर आपको वो भी इन्फॉर्मेशन बता। तो अगला कॉन्टिनेंट जो है ऑस्ट्रेलिया, उसकी यहाँ पे हम बात करेंगे। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है बॉक्साइट का। पूरे वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा बड़ा प्रोड्यूसर जो है बॉक्साइट का वो ऑस्ट्रेलिया ही है। It is leading producer of gold भी यहाँ है, डायमंड है, आयरन ओर है, टिन है, निकल है, ये सब भी देखने मिलता है। उसके अलावा यहाँ पे कॉपर है, लेड है, जिंक है, मैंगनीज है, ये भी आपको देखने मिलता है। और कालगुर्ली जो है और कुलगार्डी जो है, ये एरिया जो है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में, यहाँ पे लार्जेस्ट गोल्ड के डिपॉजिट है। ये कालगुर्ली एरिया और कुलगार्डी एरिया जो है, इनको मैप पे देखिएगा अभी के अभी। उसके अलावा देखिए डू you know में बहुत अच्छी बात कही गई, ओल्डेस्ट रॉक्स जो होते हैं वर्ल्ड में वो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में देखने मिलती हैं। अगर देखा गया तो dated from 4300 million ago, इतने पुराने रॉक्स है, लगभग साढ़े चार हजार मिलियन ईयर्स से पहले के रॉक है और only 300 million years after earth was formed है ना। कितने पुराने देखिए, 300 मिलियन साल के बाद से ही रॉक आपको देखने, बहुत सारे रॉक्स आपको वहाँ पे देखने मिलते हैं, पुराने पुराने रॉक्स आपको वहाँ पे देखने मिल रहे हैं ऑस्ट्रेलिया में। उसके बाद हम आते हैं एंटार्क्टिका में। यहाँ पे आपको एंटार्क्टिका देखने मिलता है नीचे के साइड में। एंटार्क्टिका की अगर बात करें तो द जियोलॉजी जो है एंटार्क्टिका की वो सफिशिएंटली बहुत ज़्यादा हमें हम कहेंगे well known to predict the existence of variety of mineral deposit, some probably large. ये हम कह सकते हैं कि वहाँ पे कुछ तो भी मिनरल डिपॉजिट्स होंगे।
अगर साइज अगर देखा गया डिपॉजिट्स की, जैसे हम कहेंगे कोल की, तो ट्रांस एंटार्क्टिक माउंटेन जो है वहाँ पे आपको कुछ देखने मिलते हैं, कुछ कोल के डिपॉजिट्स। आयरन जो होता है वो प्रिंस चार्ल्स माउंटेन के आसपास आपको देखने मिलता है ईस्ट एंटार्क्टिका में। उसके अलावा आयरन ओर की अगर हम बात करें, गोल्ड की बात करें, सिल्वर की बात करें, तो ऑयल की भी बात करें, ये सब भी आपको कुछ क्वांटिटीज़ में, कमर्शियल क्वांटिटीज़ में आपको देखने मिलते हैं एंटार्क्टिका में। तो एंटार्क्टिका में भी काफ़ी सारे मिनरल्स हैं, ऐसा नहीं कि एंटार्क्टिका में कुछ मिनरल्स नहीं है, एंटार्क्टिका भी मिनरल्स है बट एक्सेसिबल नहीं है इजीली, ये तो आप जानते ही हो। उसके बाद अगर हम आगे आते हैं तो हमें अभी मिनरल्स के यूजेस देखने हैं। मिनरल आपने देखा क्या होता है, मिनरल के यूजेस देख लेते हैं। सबसे पहले आपको एक और वर्क दे रहा हूँ जो आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है, list uses of any five minerals, है ना। तो आपको कोई भी पाँच मिनरल को पकड़ के उसके यूजेस आपको लिखने हैं, जो कि एक बहुत बेहतरीन टास्क होगा आप लोगों के लिए, है ना। तो ये सब आपको वहाँ पे करना है। उसके बाद यूजेस अगर मिनरल्स की बात करें तो मिनरल जो होता है वो बहुत सारे इंडस्ट्री में यूज होते हैं, आपको तो पता ही है। मिनरल जो होते हैं which are use for gems, अलग अलग जेम्स का यूज होता है जो आपके ज्वेलरीज में यूज होते हैं या आपके रिंग जो होते हैं, अंगूठियाँ होती है उसमें यूज होते हैं, वो यूजुअली हार्ड जेम्स होते हैं। So these are then set of various styles of jewellery, जैसे मैंने आपको बताया। कॉपर जो होता है वो अनदर मेटल है जिसको हम कहेंगे कॉइन्स से लेके पाइप्स तक की चीज़ें कॉपर से बनाई जा सकती हैं। सिलिकॉन का अगर यूज़ देखा तो कंप्यूटर इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा बनाया जाता है। सिलिकॉन जो है वो क्वार्ट्ज से निकाला जाता है, ऑब्टेन फ्रॉम क्वार्ट्ज, यहाँ से निकाला जाता है। एल्यूमिनियम की अगर बात करें तो हम कहेंगे ये आ, कुछ हम कहेंगे और बॉक्साइट से निकाला जाता है। Is used in automobile, aluminium का यूज होता है, एयरप्लेन्स में यूज होता है, बॉटलिंग इंडस्ट्री में एल्यूमिनियम का यूज होता है, बिल्डिंग्स का यूज है, इवन किचन कुकवेयर्स में भी आपको एल्यूमिनियम देखने मिलता है। तो एल्यूमिनियम कहाँ से निकलता है? It obtained from its ore bauxite, है ना, बॉक्साइट से निकलता है। जैसे सिलिकॉन जो है वो क्वार्ट्जाइट से, क्वार्ट्ज से निकलता है, है ना। तो ये सब आपको पता चलते हैं मिनरल उनके यूजेस। बाकी यूजेस तो आपको वहाँ पे लिखने ही है कमेंट सेक्शन में, आपको भी वर्क करते रहना है। एनसीईआरटी आपको बहुत सारे वर्क देते रहती है और ये वर्क आपको करते रहने पड़ते हैं। आगे आपको देखने मिलता है कंजर्वेशन ऑफ मिनरल। मिनरल को आप किस तरह से कंजर्व कर सकते हैं। मिनरल जो होता है उनको भी कंजर्व करना होता है, जैसे हमने देखा सॉइल को कंजर्व करना है, लैंड को कंजर्व करना है, बहुत सारी चीज़ों को कंजर्व करना है, वेजिटेशन को कंजर्व करना है, एनिमल्स को कंजर्व करना है। वैसे ही हम कहेंगे कि मिनरल्स को भी कंजर्व करना होगा। मिनरल जो होते हैं ये नॉन रिन्यूएबल सोर्स है, क्योंकि अगर देखा गया तो ये रिन्यू नहीं होने वाले। आपको तो पता है सनलाइट की तरह या सोलर एनर्जी की तरह ये नहीं है, ये तो नहीं है, तो ये आपको देखने मिलते हैं। उसके अलावा आपको ये भी बता दूं कि इनको बनने में फिर भी हजारों साल लग जाते हैं और मिनरल को। हमने, मैंने आपको ये भी बताया था नॉन रिन्यूएबल का मीनिंग ये नहीं कि वो कभी बनेंगे ही नहीं, बनेंगे बट टाइम लेते हैं। देखा गया तो रेट ऑफ फॉर्मेशन जो होता है वो बहुत कम होता है। जितना ह्यूमन जितने फास्ट उसे कंज्यूम कर रहे हैं उससे बहुत कई गुना धीरे वो बनते हैं। तो हम ये कहेंगे इसीलिए उसका वेस्टेज जो होता है माइनिंग के प्रोसेस में वो रोकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके अलावा रिसाइकलिंग भी करना होगा हमें मिनरल्स की, उसको कंजर्व करना पड़ेगा। तो यही है, रिसाइकल करो, फिर से यूज़ करो, रिड्यूस करो, ये तीन जो है, है ना, तो जो जितना यूज़ है उसे कम करो, या फिर हम कहेंगे जो भी वेस्टेज हो रहा है उसको रिड्यूस करो, और जितना उसको रिसाइकल करो, और जो जि-, जितना आपके पास है उसको फिर से फिर से यूज़ करते रहो। तो यही एक तरीका है जिससे आप ये काम कर सकते हो, ठीक है। तो आपको ये मिनरल्स की चीज़ें जो है देखने मिलती है। जैसे कि हमारे चैप्टर का ही नाम था मिनरल, तो आपने यहाँ मिनरल देखा। अब आप कुछ पावर रिसोर्सेज देखने वाले हो जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। तो देखिए मिनरल में आपने अब तक जो चीज़ें पढ़ी थी उसमें आपने सबसे पहले जो पढ़ा मिनरल क्या होता है, आपने टाइप ऑफ मिनरल्स देखा, metallic, non metallic, ferrous, non ferrous आपने देखा। एक्सट्रैक्शन में आपने माइनिंग, ड्रिलिंग, कॉरिंग देखा, open cast mining, shaft mining आपने देखा। डिस्ट्रीब्यूशन आपने अलग अलग जगह देखा, एशिया में देखा, यूरोप में देखा, नॉर्थ अमेरिका में देखा, you are also seen in South America, या फिर हमने अफ्रीका में देखा, ऑस्ट्रेलिया में देखा, एंटार्क्टिका में देखा, मिनरल के यूजेस देखे, कंजर्वेशन देखा, और अब हम पावर रिसोर्सेज की तरफ बढ़ने के लिए फ्री हो चुके हैं। अब अगला जो टॉपिक है आपका वो है पावर रिसोर्सेज। पावर रिसोर्सेज की अगर बात की जाए तो यहाँ पे भी स्टोरी से शुरुआत होती है। स्टोरी के थ्रू ये कितना अच्छे से आपको कंसेप्ट तक लेके आते हैं ये देखिए। ये जो आर्ट है ये एनसीईआरटी के पास बहुत बेहतरीन एक आर्ट है। अगर देखा गया तो Sunny's mother begins her day by switching on the geyser, है ना। तो जो सनी नाम का एक लड़का है उसकी जो मदर है उनकी यहाँ पे कहानी से शुरुआत हो रही है। वो अपने दिन की शुरुआत करती है गीजर से पानी गर्म करके। She irons Sunny school uniform, उसके बाद सनी के स्कूल यूनिफॉर्म को आयनिंग करती है यानी प्रेस करती है, है ना, बिफोर वेकिंग हिम अप, उसको उठाने से पहले। उसके बाद वो किचन में जाती है और कुछ एक ग्लास ऑफ ऑरेंज जूस वो बनाती है उसके लिए, सनी के लिए। फिर वो पूछती है, Sunny have you finish taking bath, come and have a breakfast. उसकी मदर ने ये कहा। वो जो ब्रेकफास्ट बना रही है वो एक गैस स्टोव पे बना रही है सनी के लिए। While going to school Sunny जो होता है वो बहुत सारे लाइट और फैन को बंद करना भूल जाता है। उसकी मदर जो होती है वो फिर उसे बंद कर देती है और वो ये सोचती है that life in the cities may be more comfortable but its dependency on more and more gadgets, all of which consume energy, has led to a wide gap between demand and supply, है ना। तो हम यही देखते हैं जब वो लाइट स्विच ऑफ कर देती है तो वो सोचती है कि जो शहरों में लाइफ है वो ज़्यादा कंफर्टेबल तो ज़रूर है, बट हम बहुत ज़्यादा डिपेंड है गैजेट्स पे। आजू बाजू अगर आप देखोगे तो, और ये सभी गैजेट्स क्या कर रहे हैं, ये एनर्जी को कंज्यूम कर रहे हैं। सुबह उठने के बाद से गीजर से शुरुआत हुई, आयनिंग की, आयन किया गया, उसके बाद कोई जूस बनाया गया। कितने सारे गैजेट्स है, कितने सारे गैजेट्स में हम एनर्जी को कंज्यूम कर रहे हैं, है ना। तो <clears throat> यहीं पे अगर देखा गया तो डिमांड और सप्लाई की बात है, डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई भी वैसा ही होना चाहिए। तो with the advent of science and technology lifestyle जो होती है वो बहुत फास्ट आपकी चेंज होते रही है।
आजकल तो मोबाइल से लेके हर चीज़ को आपको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती ही रहती है। अब देखा गया तो पावर या फिर एनर्जी जो होती है वो आपके सबके ज़िंदगी में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। देखा गया तो हम ये भी देखते हैं कि पावर जो होती है इंडस्ट्री के लिए लगती है, हमें एग्रीकल्चर के लिए लगती है पावर, ट्रांसपोर्टेशन के लिए लगती है, कम्युनिकेशन के लिए लगती है और डिफेंस के लिए भी लगती है। पावर रिसोर्सेज जो होते हैं वो ब्रॉडली कैटेगराइज किए गए कन्वेंशन और नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज में। जैसे हमने पहले कुछ देखे थे वो रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल एनर्जीज थी, वैसे यहाँ पे पावर रिसोर्सेज कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल होते हैं। यहाँ पे देखिए पावर का एक national power grids to supply electricity इस तरह से, ये तो बहुत कॉमनली आपने हर जगह ही देखे होंगे, ऐसा आप में से कोई भी नहीं होगा जिसने ये चीज़ें नहीं देखी। तो ये पावर ग्रिड होते हैं। अब यहाँ पे उन्होंने बोला कि पावर रिसोर्सेज दो पार्ट्स में डिवाइड किए गए, कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल। अब हम सबसे पहले देखते हैं जो है कन्वेंशनल। कन्वेंशनल की अगर बात की जाए तो कन्वेंशनल सोर्सेज जो है एनर्जी के वो वो सोर्सेस होते हैं दैट, uh, हाँ, are those which have been in common use for long time, जो हम काफ़ी समय से यूज कर रहे हैं। कन्वेंशनल यानी वही जो काफ़ी समय से यूज होते आ रहे हैं, जैसे हम कहेंगे फायरवुड हो गए, फॉसिल फ्यूल्स हो गए, यानी कोल, फायरवुड, ये सब हो गए। ये दो मेन कन्वेंशनल energy sources है। तो सबसे पहले हम फायरवुड क्या होता है ये देख लेते हैं, फिर हम फॉसिल फ्यूल्स भी यहाँ पे पढ़ेंगे। तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखने मिलेगी, जैसे मैंने आपको बताया कोल है, है ना, ये सब आपको यहाँ देखने मिलेगा। फायरवुड जो है ये कुकिंग के लिए यूज़ होते हैं, आपको पता है कि लकड़ियाँ तोड़ के लाते हैं, उसको कुकिंग के लिए और हीटिंग के लिए यूज़ होता है। हमारे कंट्री की अगर बात करें तो in our country more than 50% जो एनर्जी है जो विलेजर्स यूज़ कर रहे हैं वो फायरवुड से ही आती है, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। जो प्लांट्स के रिमेन्स और एनिमल्स है which were buried under the earth for millions of year, वो बन, वो हीट और प्रेशर के कारण फॉसिल फ्यूल बन जाते हैं। आपको तो ये पता ही है। देखिए जैसे फॉसिल फ्यूल जो होते हैं वो आप तोड़ के ला रहे हैं लकड़ियाँ। अब क्या होता है, जैसा ऐसा समझ जाइए कि कुछ प्लांट्स हैं उसमें से कुछ लकड़ियाँ गिर गई या फिर कुछ एनिमल है उनकी डेथ हो गई। डेथ होने के बाद वो धीरे धीरे मिट्टी में मिल जाएंगे। मिट्टी में जैसे जैसे वो दबते जाएंगे तो मिट्टी में उनको हीट और प्रेशर मिलेगा। हीट और प्रेशर से वो फॉसिल फ्यूल बनने लगते हैं। फॉसिल फ्यूल क्या होते हैं? फॉसिल फ्यूल जैसे कि कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, नेचुरल गैस हो गया, ये सब मेन मेन सोर्सेस है, है ना, हम कहेंगे कि कन्वेंशनल एनर्जी के, ये भी आपको यहाँ पे पता चलता है। तो ये सब बन जाते हैं फॉसिल फ्यूल, यानी ये कोल बन जाते हैं, ये पेट्रोलियम बन जाते हैं, नेचुरल गैस बन जाते हैं, ये आपको पता चलता है। इसके बाद जो रिजर्व्स हैं ये इन मिनरल्स के वो बहुत लिमिटेड है, ये तो आपको पता है। ऐसा नहीं कि वापस नहीं बनेंगे, वापस बनेंगे, but it will take time. जितना फास्ट हम कंज्यूम कर रहे हैं उससे कम रेट में वो फॉर्म हो रहे हैं, है ना। सो हम यही कहेंगे rate at which The growing world population is consuming them is far greater than rate of their formation. So these are likely to be exhausted soon. तो जल्दी जल्दी एग्जॉस्ट होने वाले हैं। एक पेड़ को बनने में कितना टाइम लगता है और लकड़ियाँ कितने जल्दी तोड़ के हम चले जाते हैं। एक कोल को बनने में कितने सालों लग गए, हम कितने जल्दी उसको यूज करके खत्म कर देते हैं। यही सब चीज़ें हैं। तो यहाँ पे आके विमेन को आप देख रहे हैं, जो विमेन है ये कैरी कर रही है अपने साथ फायरवुड, और ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया की आपको विमेन आपको देखने मिल रही है। तो यहाँ पे अगर देखा गया तो इस तरह से ये कन्वेंशनल एनर्जीज होती है जिसमें फायरवुड, उसके अलावा कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस जिसको हम सालों सालों से यूज़ कर रहे हैं वो आते हैं। अब कोल क्या होता है इसको पढ़ लेते हैं और फिर पेट्रोलियम क्या होता है उसको पढ़ेंगे। उसके अलावा हम नेचुरल गैस क्या होता है उसको भी यहाँ पे पढ़ेंगे और हाइडल पावर को भी पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये कन्वेंशनल energy sources को हमें पढ़ना है। उसके पहले यहाँ पे कुछ उन्होंने एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस यहाँ पे दिए हैं, ऑयल के हो गए, नेचुरल गैस के हो गए, ये सब भी हम पढ़ेंगे। बट सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, ये एक एक चीज़ों को पहले कंप्लीट कर लेते हैं, फिर इस टेबल पे आके इसको पढ़ते हैं। अब अगर देखा गया तो कोल की बात की जा रही है, तो कोल जो है ये most abundant abundantly found fossil fuel है, सबसे ज़्यादा कोल देखने मिलता है। देखा गया तो ये डोमेस्टिक फ्यूल में यूज़ होता है, है ना। तो हम यही कहेंगे कि जो भी अपने घर में आपको यूज़ करते हुए दिखता है, इंडस्ट्रीज़ में यूज़ होता है, जैसे आयरन के इंडस्ट्रीज़ में, स्टील के स्टीम इंजन्स में हो गया, स्टील के इंडस्ट्री में हो गया, या फिर एनर्जी जनरेट करने में थर्मल पावर स्टेशन में हो गया। इलेक्ट्रिसिटी जो कोल से जनरेट किया जाता है उसको थर्मल पावर कहा जाता है। ठीक है, तो coal which we use today ये बना है मिलियंस ऑफ ईयर पहले, है ना। जब हम कहेंगे कि when giant ferns and swamps जो होता है ये बरीड हो गए under the layer of earth, है ना। तो मिलियंस ऑफ ईयर्स आएगो यही सब हुआ था। जो फर्न्स है, ये स्वैम्स है, ये अर्थ के अंदर चले गए थे, बरीड हो गए थे, यहाँ से ये कोल निकल रहा है। तो coal is therefore referred to as buried sunshine, ये भी कोल को कहा जाता है। यही रीजन है कि ये बहुत साल पहले बरीड कंडीशन में था और आज भी आपको देखने मिल रहा है। ये है तो व्यू जो है थर्मल पावर स्टेशन का ऐसा आपको देखने मिलता है। तो लीडिंग कोल प्रोड्यूसर जो होते हैं वर्ल्ड के वो चाइना है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, हम कहेंगे जर्मनी है, रशिया है, साउथ अफ्रीका है, या फिर हम कहेंगे कि फ्रांस है, ये सब है। उसके अलावा हम कहेंगे कि कोल प्रोड्यूसिंग एरिया जो इंडिया में वो रानीगंज है, झरिया है, धनबाद है, बोकारो है, जो कि झारखंड में आपको देखने मिलते हैं। ये जितने भी उसको आपको मैप पे अच्छे से देखना है, मैप पे आपको उसे मार्क करते हुए चलना है। तो कोल के बारे में देखा, पेट्रोलियम के बारे में देखते हैं। पेट्रोलियम ये वर्ड कहाँ से है सबसे पहले आपको ये बता देता हूँ। वर्ड पेट्रोलियम जो होता है it is derive from Latin word that is petra, जिसका मीनिंग होता है रॉक, और ओलियम जिसका मीनिंग होता है ऑयल। तो हम कहेंगे पेट्रोलियम मीन्स रॉक ऑयल। कितनी अच्छी बात है, देखिए रॉक ऑयल जिसको पेट्रोलियम कहा जाता है, ऐसा पेट्रोल का मीनिंग है। पेट्रोलियम की अगर बात करें तो पेट्रोल जो है वो तो आप सभी जानते हैं, गाड़ियां चलती है हमारे पेट्रोल पे ही। तो petrol keeps our car running as well as the keep as well as the oil that keeps our cycle from squeaking है ना, साइकिल से जो भी आवाज़ आ रही है, अच्छे से जो साइकिल चल रही है वो आपके ऑयल पे चल रही है। तो both begin as thick black liquid जिसको पेट्रोलियम कहा जाता है ना, तो दोनों भी पहले थिक ब्लैक लिक्विड होते हैं जिसे पेट्रोलियम कहा जाता है। अगर देखा गया तो ये कहाँ मिलता है, तो it is found between the layers of rock, rock के लेयर में मिलेगा और इसको ड्रिल किया जाएगा ऑयल फील्ड से, जो ऑफशोर है ना, शोर के पास, समुद्र के आसपास आपको देखने मिलते हैं या कोस्टल एरियाज में आपको देखने मिलते हैं। सो हम कहेंगे ये बाद में रिफाइनरीज में भेजे जाते हैं। सबसे पहले उन्होंने ऑयल फील्ड से उसको ड्रिल कर लिया है, उसके बाद उसको रिफाइनरी में भेज देते हैं जहाँ पे प्रोसेस चलती है, है ना, which process the crude oil and produce the variety of products like diesel बनता है, पेट्रोल बनता है, उसी से केरोसिन बनाया जाता है, वैक्स बनता है, प्लास्टिक्स बनते हैं, लुब्रिकेंट्स बनते हैं, ये सब चीज़ें उससे फिर बनती हैं। पेट्रोलियम और उसके जो डेरिवेटिव्स होते हैं पेट्रोलियम से, आप कहें पेट्रोलियम क्या होता है, तो पेट्रोलियम एक थिक ब्लैक लिक्विड होता है जिससे बाकी चीज़ें बनती हैं। तो पेट्रोलियम को ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है। वैल्यू देखिए आज कितनी है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की, तो ये सब चीज़ें हैं। चीफ पेट्रोलियम प्रोड्यूसिंग जो कंट्रीज है वो है Iran, Iraq, Saudi Arabia, Qatar हो गया, ये सब हैं। सो अदर मेजर प्रोड्यूसर्स जो है वो यूएसए है, रसी, रशिया है, वेनेजुएला है, अल्जीरिया है, ये सब अल्गेरिया है, ये सब आपको देखने मिलते हैं। उसके अलावा इंडिया की अगर बात करें तो डिगबोई है आसाम में, बॉम्बे हाई है इन मुंबई एंड डेल्टाज है कृष्णा और गोदावरी रिवर्स के। इन सबको मैप पे अभी आपको देखना है। ये हो गया पेट्रोलियम के बारे में एक बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही बेस्ट इंफॉर्मेशन जो आखिरी तक आपके काम आएगी। आगे अगर हम बढ़े तो आगे आपको नेचुरल गैस देखने मिलते हैं। नेचुरल गैस की अगर बात किया जाए तो natural gas is found with petroleum deposits, है ना, उसी के साथ आपको नेचुरल गैस देखने मिलते हैं। जब इस, इसको रिलीज किया जाता है crude oil, when crude oil is brought to the surface, है ना, तो नेचुरल गैस, अभी आपने पहले पेट्रोलियम देखा, वैसे ही पहले आपने कोल देखा, है ना, आपने काफ़ी सारी चीज़ें देखते देखते आ रहे। तो नेचुरल गैस कहाँ मिलता है, तो ये पेट्रोलियम डिपॉजिट के साथ ही मिलता है, है ना। और जब आप क्रूड ऑयल को सरफेस पे लाते हैं, आपने देखा पेट्रोलियम के लिए आप क्रूड ऑयल को सरफेस पे ला रहे हैं, रॉक के लेयर्स में जो छुपा हुआ था, जैसे आपने पहले ही देखा, तो जब ये निकाला जाता है तो अब नेचुरल गैस रिलीज होती है। और ये जो नेचुरल गैस रिलीज हो रही है, it can be used as domestic and industrial fuel, है ना, तो इसको फ्यूल करके यूज किया जा सकता है। आपको अभी पता ही चल जाएगा किस तरह की चीज़ें होती है आगे आगे जब आप पढ़ोगे। जैसे सीएनजी आपने नाम सुना होगा, कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस, ये सब होते हैं। इस पे भी हमारी गाड़ियाँ या घर की काफ़ी सारी चीज़ें चल सकती है, इंडस्ट्री में भी इसको यूज़ किया जा सकता है। नेचुरल गैस जो होता है ये क्लीन एनर्जी रिसोर्स है, हम कहेंगे ये पोल्यूशन नहीं करता है, विद डाइवर्स यूसेजेस, इसके यूसेजेस बहुत ज़्यादा है। हम कहेंगे इसको फ्यूल पावर सेक्टर में भी यूज़ किया जा सकता है, यानी इससे हम कहेंगे कि एनर्जी जनरेट, इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट की जा सकती है। इसको हीटिंग के लिए यूज़ किया जा सकता है, इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किया जा सकता है, आप कहेंगे रॉ मटेरियल करके यूज़ कर सकते हैं केमिकल में, पेट्रोकेमिकल होगा या फर्टिलाइजर्स इंडस्ट्रीज होगा, इन सब में उसका यूज़ किया जा सकता है। इसको ट्रांसपोर्ट फ्यूल करके भी यूज़ कर सकते हैं, आपके गाड़ियाँ भी इस पर चल सकती हैं।
कुकिंग फ्यूल करके भी आप यूज़ कर सकते हैं। ग्लोबली अगर देखा गया तो यूएसए हो गया, रशिया हो गया, ईरान, कतर हो गया, चाइना हो गया, कनाडा हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ये मेजर प्रोड्यूसर्स है नेचुरल गैस के। इंडिया की अगर बात की जाए तो इंडिया में हम कहेंगे मेजर नेचुरल गैस रिजर्व जो है ये आपको मुंबई हाई में, कृष्णा गोदावरी डेल्टा में, कैम्बे बेसिन में, त्रिपुरा में और आसाम में आपको देखने मिलते हैं। यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात कही गई है, कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस जिसे सीएनजी कहा जाता है वो popular eco friendly automobile fuel है। As its cause as it causes less pollution than petroleum and diesel, है ना। तो इससे पोल्यूशन बहुत कम होता है, जैसे कि सीएनजी आपको देखने मिलता है। अगर देखा गया तो हम इसका जो इंक्रीज है ये ज़्यादा करते हैं, हम कहेंगे the increase, the sharp increase in consumption of fossil fuels has led to depletion of oil reserves at an alarming rate. तो बहुत फास्ट फास्ट हर चीज़ जो है वो डिप्लेट होती जा रही है, ये भी आपको दिख रहा है। फॉसिल फ्यूल को जो हम इतने फास्ट कंज्यूम किए जा रहे हैं, टॉक्सिक पॉल्यूटेंट्स जो होते हैं ये रिलीज हो रहे हैं जब हम बर्न करते हैं फ्यूल्स को। <clears throat> और हम कहेंगे कि ये बहुत बड़ा एक <coughs> एक्सक्यूज मी सोचने की बात है। नेचुरल गैस जो होता है ये बहुत एबंडेंट हम कहेंगे एंड इट्स क्लीनेस्ट हाइड्रोकार्बन है ना, अच्छा है, अवेलेबल भी है। और अगर देखा गया तो ये हम कहेंगे कि जितना भी कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा है उसमें से हाफ है ना, तो around half the carbon dioxide जो है इसे प्रोड्यूस करता है, just one tenth of the air pollutants of coal when burn to generate electricity. तो हम कहेंगे कि जो बाकी चीज़ों से जितना कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है उससे बहुत कम, आधे के बराबरी का इससे निकलता है कार्बन डाइऑक्साइड। तो बहुत अच्छी बात है इसको अगर हम यूज़ करें तो। नेचुरल गैस जो होता है can help to support renewable and non conventional sources such as cleaner alternative to fossil fuels, है ना। तो इन सब में हम इसे यूज़ कर सकते हैं, हम इसे रिन्यूएबल को जो रिसोर्सेस है उनको सपोर्ट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, नॉन कन्वेंशनल जो आगे आप पढ़ने वाले उसमें आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर देखा गया तो नेचुरल गैस को अगर आप यूज़ करते हो तो हम कहेंगे कि इस कारण हम देख सकते हैं कि जो हमारी जर्नी है, जो हम फॉसिल फ्यूल से क्लीन energy sources पे जाना चाह रहे हैं, क्योंकि फॉसिल फ्यूल जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा हम कहेंगे कि पोल्यूशन भी करते हैं as compare to natural gas, तो हम इसे यूज़ कर सकते हैं और हम इस तरफ भी जा सकते हैं और हमारे एनवायरनमेंट को और भी अच्छा बना सकते हैं। ये चीज़ें आपको पता चलती है। अगर आगे आते हैं तो एक और आपको एनर्जी जो देखने मिलते हैं वो है hydel power. So do you know Norway जो है ये पहला देश है जहां पे हम कहेंगे कि पूरे, हम कहेंगे ऐसा देश है पूरे वर्ल्ड में जिसने हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बनाई थी। ये पहला देश था जिसने हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बनाई थी। पानी का यूज करके बनाया जाता है इलेक्ट्रिसिटी को, इसको हाइडल पावर कहा जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं हाइडल पावर क्या होता है। रेन वाटर या रिवर वाटर जो होता है उसको डैम में स्टोर किया जाता है और हम देखेंगे is made to fall from height, और इसको हाइट से गिरने दिया जाता है।
जब ये फॉल होगा तो मूवमेंट होगी, जब वाटर नीचे गिरेगा और ये पाइप्स के थ्रू फ्लो होगा तो जो टर्बाइंस लगे हैं इस फ्लो के कारण वो टर्बाइंस घूमेंगे, ठीक है। टर्बाइन के ब्लेड्स होते हैं, जैसे आप सोच लीजिए आप कोई ब्लेड है, ऐसे ब्लेड ब्लेड के टर्बाइन बने हुए गोल, अगर आप उस पर पानी फोर्स से डालोगे तो घूमने लगेंगे, बस वो टर्बाइन के ब्लेड घूमने लगते हैं। वो डैम के नीचे अगर आप देखोगे तो ऐसा, ये भी आपको बता देता हूँ, जो मूविंग ब्लेड होते हैं ये जनरेटर का काम करते हैं, इससे एनर्जी को, इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस किया जाता है और इसी को हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है। यहाँ पे देखिए इस तरह से पानी इसको रखा जाता है, यहाँ से पानी को छोड़ा जाता है, छोड़ने के बाद ये देखिए टरबाइन, यहाँ पे पानी का जो मूवमेंट है, यहाँ पे जो पानी का मूवमेंट है इस कारण टरबाइन घूमेंगे, टरबाइन घूमने से इलेक्ट्रिसिटी बनेगी और ये पूरे जगह पे हम कहेंगे कि डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी। जो वाटर डिस्चार्ज किया गया आफ्टर जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, उसको फिर इरिगेशन में यूज किया जा सकता है, लोगों के फील्ड्स में यूज किया जा सकता है। वन फोर्थ जो वर्ल्ड की इलेक्ट्रिसिटी है इसको हम कहेंगे हाइडल पावर से ही ये बनाई जाती है, ठीक है, वन फोर्थ। तो ये आपको देखने मिलेगा यहाँ पे। दूसरी बात, जो लीडिंग प्रोड्यूसर्स है हाइडल पावर के पूरे वर्ल्ड में, वो पैराग्वे है, नॉर्वे है, ब्राजील है और चाइना है। और अगर देखा गया तो काफी सारे important hydel power station India में जो देखने मिलते हैं वो भाखड़ा नंगल है, गांधी सागर है, नागार्जुन सागर है, दामोदर वैली प्रोजेक्ट्स है, ये सब आपको देखने मिलता है। तो ये भाखड़ा नंगल और जितने भी गांधी सागर, नागार्जुन सागर, दामोदर वैली प्रोजेक्ट्स है, ये बहुत काम के, इसको अच्छे से देख के रखिए और मार्क करके रखिए अपने मैप्स में, ये देखा जाएगा। अब देखिए कितनी अच्छी एक बात कही गई है। Do you know site of the world's first solar and wind powered bus shelter जो है ये स्कॉटलैंड में देखने मिला था सबसे पहले, ये है ना। तो काफी अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन आपको NCERTs के थ्रू आपको मिलती जाती है। तो अभी हमने यहाँ पे पूरे कन्वेंशनल energy sources देख लिया, हमने हाइडल पावर देख लिया, नेचुरल गैस देख लिया, पेट्रोलियम देख लिया, कोल देख लिया, तो हमने यहाँ पे फायरवुड देख लिया। तो यहाँ पे जो टेबल बना है इसको स्टडी करते हैं। देखिए ऑयल का यूज करने का एडवांटेज क्या है, ये ईजी है ट्रांसपोर्ट करने के लिए। उसके अलावा पेट्रोल पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज से ये आप में हम कहेंगे ऑन बेसिस ऑफ आपको ये मिल जाता है, तो ये हो गया। दूसरा हम कहेंगे नेचुरल गैस को यूज़ करना है कि वो भी ट्रांसपोर्ट करना ईजी है, पाइपलाइन के थ्रू इसे ट्रांसपोर्ट किया जाता है और ये क्लीनर है, है ना। हम कहेंगे ऑयल और कोल से ज़्यादा ये अच्छे से यूज़ आप कर सकते हैं। उसके अलावा ये चीपर है देन ऑयल, ऑयल से सस्ता भी होता है ये नेचुरल गैस। आपने नेचुरल गैस क्या होता है ये भी देखा। डिसएडवांटेज क्या है कि depletion of oxygen due to oil spillage और गैस लीकेज, ये हो सकता है दोनों में। गैस लीकेज हो गया या ऑयल स्पिलेज हो गया तो ऑक्सीजन कम हो जाएगा। पॉल्यूटेंट्स होंगे जिस कारण एसिड रेन होगा, और नए फ्यूल जो होते हैं उनका एक्सप्लोरेशन जो होता है उतना ईजी नहीं होता है बाद में, ये हो गया।
बाद में हम कहेंगे फायरवुड और कोल का। फायरवुड को यूज़ किया जाए तो बहुत ईजीली मिल जाता है आपको, इस कारण हम कहेंगे बहुत सारे लोगों को एनर्जीज भी मिल जाती हैं, एनर्जी जो भी वो यूज़ कर रहे हैं। दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि कलेक्शन जो होता है उसमें टाइम लगता है। दूसरी बात पोल्यूशन बहुत होता है इसको जलाने से। ग्रीन हाउस इफेक्ट जो होता है ये भी बढ़ता है, कार्बन डाइऑक्साइड जैसी चीज़ें इससे निकलती हैं। डिफॉरेस्टेशन होने के कारण कार्बन डाइऑक्साइड के रेट और भी बढ़ जाएंगे, ये भी चीज़ें आपको पता चलती है। फिर कोल की अगर बात करें तो एडवांटेजेस क्या है कि बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, एफिशिएंट कन्वर, कन्वर्जन टू इलेक्ट्रिसिटी है ना, जल्दी आपको इलेक्ट्रिसिटी बनाने में हेल्प भी करता है। डिसएडवांटेज यही है कि ये भी पोल्यूशन करता है और ये बहुत भारी होता है एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में। हाइडल पावर की बात करें तो सबसे पहले पोल्यूशन भी नहीं होता है, इरिगेशन और फिशिंग भी अच्छी है, सस्ते में भी काम हो जाता है, चीप भी है। डिसएडवांटेज ये है कि जो भी लोकल कम्युनिटीज हो रही उस एरिया में रह रही थी उनको फिर कहीं और जाके उसको सेट, उन सबको सेटल करना होगा क्योंकि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बनाना होता है। दूसरा है कि लो लाइंग रीजन्स जो है वो इससे डूब सकते हैं, उनको बहुत बड़ा खतरा होता है क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा जमा होता है। दूसरा, सेटअप करने में थोड़ा सा पैसा यहाँ पे लगता है, खर्चा ज़्यादा होता है। ये है कुछ एडवांटेजेस और disadvantages conventional sources of energy के। बहुत बेहतरीन आपकी स्टडी हुई है, ये समझ जाइए इस एनसीईआरटी को पढ़ के। अगले आपको जो देखने हैं वो आखिरी इस एनसीईआरटी का part non conventional sources of energy. अभी आपका ज़्यादा पार्ट नहीं बचा है। देखा गया तो जैसे कन्वेंशनल देखा था वैसे ही नॉन कन्वेंशनल। अगर सबसे पहले देखा गया तो इंक्रीज जो हो रहा है फॉसिल फ्यूल्स का यूज, उस कारण शॉर्टेज होते जा रहा है। इसीलिए ऐसा कहा जाता है अगर हम इसी रेट से कंज्यूम करते रहे जिस रेट से अभी कर रहे हैं तो जो रिजर्व्स है फॉसिल, सॉरी जो फ्यूल के रिजर्व्स है वो बहुत जल्दी एग्जॉस्ट होने वाले हैं। देखा गया तो their use also cause environment pollution, ये भी हमने देखा एनवायरनमेंट में भी बहुत पोल्यूशन करता है। इसीलिए हमें ये बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम नॉन कन्वेंशनल सोर्सेस के भी हम यूज़ करें, जैसे कि सोलर एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया, टाइडल एनर्जी हो गया, जो कि रिन्यूएबल भी है। आपने देखा जो कई सालों से आप यूज़ कर रहे हो, कई टाइम से यूज़ कर रहे हो, उसको कन्वेंशनल कहा जाता है। बट कन्वेंशनल का अगर देखा गया तो जैसे सोलर एनर्जी आप पहले यूज़ नहीं करते थे बट अभी आप यूज़ करने लगे हो, तो ये नॉन कन्वेंशनल ज़रूर है बट नई ज़रूर है, बट बहुत एडवांटेजेस लेके आई हुई है, ऐसी एनर्जीज होती है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पढ़ेंगे वो होगा सोलर एनर्जी। जैसे हमने कुछ हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट देखे, देखिए यहाँ पे जो मैंने आपको बता दिया इसका पिक्चर देखिए, ये रियल का है जो जम्मू कश्मीर का फोटो खींचा है, इस तरह से बनाया जाता है इतने हाइट से, बहुत ही डरावना लगता है देखो तो। सोलर एनर्जी की अगर बात करें तो ये सन से आती है, तो sun's heat and light energy जो होती है जो हमारे ऊपर रोज आती है उसी से सोलर एनर्जी मिलती है। ये सोलर एनर्जी को ट्रैप करना पड़ता है जो सन से आती है, और सोलर सेल्स जो होते हैं उसमें उसे डालना पड़ता है। सोलर सेल्स जो होते हैं वो फिर इलेक्ट्रिसिटी को आगे प्रोड्यूस करते हैं। बहुत सारे जो सेल्स होते हैं are joined into solar panels, है ना, फिर उनको पैनल्स में डाला जाता है एक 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 ऐसे बहुत सारे सेल्स को, और ये जनरेट करते हैं पावर और हीटिंग लाइटनिंग पर्पस। इस तरह से बहुत सारे आप बना सकते हो। यहाँ पे उसको कैप्चर किया जाएगा और फिर ऐसे इनको आगे आगे ज्वाइन करके आपके यहाँ पे सप्लाई किया जाएगा। तो जो टेक्नोलॉजी जो है जिससे सोलर एनर्जी को आप यूटिलाइज कर सकते हैं, ये ट्रॉपिकल कंट्रीज में बहुत ज़्यादा हम कहेंगे यूजफुल होगा, क्योंकि ट्रॉपिकल कंट्रीज जो है, जो ट्रॉपिकल कंट्रीज कौन सी होगी, जो ट्रॉपिकल रीजन में आएगी, यानी हम कहेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में आने वाली जो कंट्रीज है उन्हें ट्रॉपिकल कंट्रीज कहा जाता है। और इक्वेटर के पास होने के कारण यहाँ सनलाइट जो होता है ये काफ़ी अच्छे से पहुंचता है। तो हम कहेंगे हमारे जो कंट्रीज है ये काफ़ी ब्लेस्ड है, बहुत सारा सनशाइन से, जिससे हमें सोलर एनर्जी जो है वो काफ़ी सारी अवेलेबल है। तो सोलर एनर्जी का हम यूज़ कर सकते हैं, सोलर हीटर्स हो गए, सोलर कुकर्स हो गए, सोलर ड्रायर्स हो गए, है ना, तो क-, या फिर हम कहेंगे लाइटनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, ट्रैफिक सिग्नल्स में यूज़ कर सकते हैं। तो कितना अच्छा यूज़ हो सकता है देखिए सोलर एनर्जी का। तो सोलर एनर्जी एक बहुत अच्छे टाइप ऑफ एनर्जी और रिन्यूएबल भी है, खत्म तो होगी नहीं, रोज रोज आती रहेगी। तो ये बहुत अच्छी बात होगी कि आप इसे यूज़ करें। सोलर एनर्जी होती है उसके भी कुछ एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस दिए हैं, वो भी हम देखेंगे एक एक करके। पहले सबको पढ़ लेते हैं और फिर एक साथ सबको देखेंगे। विंड एनर्जी की अगर बात करें तो विंड जो है वो इनएग्जॉस्टिबल सोर्स ऑफ एनर्जी है। विंड मिल्स जो होती है वो भी यहाँ पे, ये भी खत्म नहीं होने वाली एनर्जी है, विंड होना कभी आना बंद नहीं होगी। विंड मिल्स जो होती है उसे बनाया जाता है, है ना। विंड मिल्स से हम कहेंगे कि ग्रेन्स जो होती है उनकी भी ग्राइंडिंग होती है, उसके अलावा हम कहेंगे वाटर की भी लिफ्टिंग हो सकती है। बहुत टाइम से ये यूज़ किए जा रहे हैं इन चीज़ों के लिए। दूसरी बात आपको ये भी बता दूं कि आजकल अगर देखा गया तो मॉडर्न टाइप में आपको ये देखने मिल रहा है, मॉडर्न टाइम में कि जो विंड मिल्स होती हैं, हाई स्पीड विंड्स रोटेट किए जाते हैं विंड मिल में और इसको कनेक्ट किया जाता है जनरेटर से और इलेक्ट्रिसिटी भी इससे प्रोड्यूस की जाती है। पहले के ज़माने में सिर्फ ग्राइंडिंग किया जाता था ग्रेन्स को या फिर पानी को उठाने के लिए यूज़ होता था, आजकल तो आप इससे इलेक्ट्रिसिटी भी बना सकते हैं। तो विंड फार्म्स जो होते हैं वहाँ पे काफ़ी सारे आपको इस तरह के विंड मिल्स देखने मिलते हैं जो कि कोस्टल रीजन के आसपास देखने मिलते हैं। वहाँ हवा काफ़ी अच्छी चलती है, माउंटेन पासेस के पास देखने मिलते हैं जहाँ पे स्ट्रॉन्ग और स्टीडी विंड, विंड ब्लो करती है। विंड फार्म्स जो होते हैं नीदरलैंड्स में बहुत सारे, जर्मनी हो गया, डेनमार्क हो गया, यूके, यूएसए, स्पेन जो होते हैं, ये बहुत सारे विंड एनर्जी के विंड जो है उसका यूज़ कर रहे हैं, है ना, एनर्जी प्रोड्यूस करने में विंड एनर्जी का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। तो विंड मिल्स यहाँ आपको बहुत सारी देखने मिलेगी इन रीजन्स में।
तो देखिए यहाँ पे सोलर एनर्जी से रिलेटेड एक कुछ यहाँ पे दिया हुआ है आपको। यहाँ पे एक आपको एक्टिविटी दी है, बहुत ही बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही हम कहेंगे कि इंटरेस्टिंग है। सोलर कुकर से रिलेटेड एक ओल्ड कार का ट्यूब लीजिए, दूसरा उसमें इन्फ्लेट कीजिए and keep it on woollen wooden platform, है ना। तो उसमें की हवा निकाल दीजिए और उसको वुडन वुडन प्लेटफॉर्म पे रख दीजिए। जो पेंट होगा, पेंट एंड एल्यूमिनियम वेसल, हम कहेंगे ब्लैक फ्रॉम आउटसाइड, और उसमें एक कप राइस डालिए और एक कप वाटर डालिए ना। तो एक एल्यूमिनियम वेसल को आप ब्लैक कीजिए बाहर से और उसमें एक कप राइस और दो कप पानी डाल दीजिए। फिर उसको क्लोज कर दीजिए उस वेसल को विथ अ लिड, उसके ऊपर ढक्कन रख दीजिए और उस वेसल को इनर सर्कल में ट्यूब के रख दीजिए। अब अगर आप देखोगे, now place a glass frame over the tube, tube के ऊपर एक ग्लास की फ्रेम रख दीजिए और इसको सन में रख दीजिए। आफ्टर द ग्लास फ्रेम हम देखेंगे इज प्लेस्ड, एयर जो होती है वो बाहर नहीं निकल पाएगी, ना ही हम कहेंगे कि सन की रेस बाहर निकल पाएगी जो अंदर चली गई है, ये ट्रैप हो जाएगी, बाहर नहीं निकल पाएगी। टेम्परेचर जो होगा वो धीरे धीरे बढ़ने लगेगा अंदर का, और कुछ घंटों में जब आप इसे खोलेंगे तो आपका जो राइस होगा वो कुक्ड आपको मिलेगा। कितना अच्छा तरीका है देखिए, इसको पढ़ के कभी टाइम मिले तो करके देखिएगा, काफ़ी एक अच्छी एनर्जी का यूज करने आप देखने मिलता है आपको। आगे अगर हम आते हैं तो न्यूक्लियर पावर की बात करते हैं। जैसे अभी हमने विंड एनर्जी देखा नॉन कन्वेंशनल में, हमने यहाँ पे सोलर एनर्जी देखा, अब हम न्यूक्लियर पावर देखते हैं। न्यूक्लियर पावर जो होता है ये ऑब्टेन किया जाता है from energy stored in nuclei of atoms और naturally occurring radioactive elements. Radioactive element जैसे यूरेनियम हो गया, थोरियम हो गया, इसमें से भी कुछ एनर्जी निकलती है जो उसमें स्टोर होती है, उसमें से जो निकलती है उसे न्यूक्लियर पावर कहा, न्यूक्लियर एनर्जी कहा जाता है। तो इससे भी हम इलेक्ट्रिसिटी और ये सब जनरेट कर सकते हैं। सो दीज फ्यूल्स जो होते हैं दे अंडरगो न्यूक्लियर फिजन, और अगर देखा गया तो न्यूक्लियर रिएक्टर्स में इसे डाला जाता है और फिर पावर को एमिट किया जाता है। ठीक है, तो ये सब बहुत बड़ी प्रोसेस है इसकी। तो रेडियो एक्टिव जैसे हम कहेंगे कि एलिमेंट्स है, जैसे यूरेनियम है और थोरियम है, उसमें से ये न्यूक्लियर एनर्जी निकलती है। सो ये जो न्यूक्लियर फिजन और ये पूरे जो भी चीज़ें ये आपको वैसे साइंस में पढ़ने मिलती ही हैं। तो हमें यहाँ पे ज्योग्राफी में ये पढ़ना होता है कि न्यूक्लियर एनर्जी निकलती कहाँ से है। तो न्यूक्लियर एनर्जी निकलती है कुछ रेडियो एक्टिव एलिमेंट से, जैसे हम कहेंगे यूरेनियम और थोरियम से, उसमें ये स्टोर्ड होती है और उससे वो फिजन के, फिजन जो होते हैं न्यूक्लियर फिजन, उसके थ्रू जब ये होता है, ये पूरा न्यूक्लियर रिएक्टर में डाला जाता है और वहां से पावर को एमिट किया जाता है। अगर देखा गया तो सबसे बड़े प्रोड्यूसर जो है न्यूक्लियर पावर के वो यूएसए और यूरोप है। दूसरी बात इंडिया में अगर देखा गया तो राजस्थान हो गया, झारखंड हो गया, यहाँ पे बहुत सारे डिपॉजिट्स है यूरियम के। थोरियम की अगर बात की गई तो ये बहुत ज़्यादा हम कहेंगे मोनोजाइट सैंड जो है केरला की, वहाँ पे आपको थोरियम देखने मिलता है। न्यूक्लियर पावर स्टेशन जो इंडिया में है वो है कलपक्कम में तमिलनाडु में, तारापुर महाराष्ट्र में, राणा प्रताप सागर कोटा राजस्थान में, नरोरा करके जो है यूपी में और कायगा जो है वो कर्नाटक में। ये सब रीजन्स को मार्क कीजिएगा, जो आपके हम कहेंगे मैप बुक्स है उसके ऊपर लोकेट कीजिएगा और हो सके तो ब्लैंक मैप पे इन्हें मार्क करते हुए रखिएगा। तो ये हो गया न्यूक्लियर पावर। न्यूक्लियर पावर के बाद हम पढ़ेंगे वो है जियोथर्मल एनर्जी। तो जियोथर्मल एनर्जी की जब हम बात करते हैं तो ये एक अलग तरह की एनर्जी मिलती है जो बहुत सारे जगह आपको इसका नाम नहीं देखने मिलता है। काफ़ी सारे लोग इसको पहली बार भी सुनते हैं, बट पहली बार सुनने जैसा कुछ भी नहीं है। ये भी आपको कॉमनली पता चल जाएगी जब आप इसको पढ़ोगे। तो जियोथर्मल एनर्जी जो है, अब जियोथर्मल है तो हीट एनर्जी जो होती है वो अर्थ से जो निकल रही है, ठीक है। अब जियो यानी अर्थ, थर्मल यानी हीट वाली जो एनर्जी निकल रही है गर्म होके, तो हीट जो होगी एनर्जी जो अर्थ में से निकल रही है उसको जियोथर्मल एनर्जी कहा जाता है। तो टेम्परेचर जो होता है हम कहेंगे अर्थ के इंटीरियर में वो धीरे धीरे बढ़ता है जैसे जैसे आप डेप्थ में जाते जाओ अर्थ के, तो आपको पता ही है अर्थ के जैसे जैसे डीप में जाते जाओ जो टेम्परेचर है वो बढ़ता जाएगा। कभी कभी समटाइम्स देखने मिलता है कि दिस हीट एनर्जी जो होती है may surface itself in the form of hot springs, है ना। तो ये खुद से ऊपर आने लगती है हॉट स्प्रिंग्स के, हम कहेंगे कि फॉर्म में एक तरह से ये ऊपर आती है और ये जो हीट एनर्जी होती है इसको फिर पावर को जनरेट करने में आप यूज कर सकते हो, है ना। तो इस तरह से ये ऊपर आ रही है, फिर यानी हम जो भी कहेंगे तो ये तो हम कहेंगे कि ये न्यूक्लियर रिएक्टर, न्यूक्लियर एनर्जी बनने की पूरी प्रोसेस यहाँ पे दी हुई है, या ऐसा फ्यूजन होगा उससे हीट निकलेगी, हॉट वाटर यहाँ से भेजा जाएगा, हॉट वाटर के थ्रू यहाँ स्टीम होगी, उससे फिर टर्बाइन घूमेंगे, टर्बाइन घूमने के बाद जनरेटर जो ये घूमेगा और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी, है ना। तो यहाँ पे यही है कि फ्यूजन के थ्रू ये गर्म होगा और फिर ये उबलता हुआ पानी जो होगा इस कारण फिर स्टीम निकल के ये टर्बाइंस को घुमाया जाएगा। ये सब है, जैसे कोल के थ्रू गर्म किया जाता है तो ये फ्यूजन के थ्रू गर्म होते हैं, यही सब चीज़ें हैं, ठीक है। तो आपने जियोथर्मल भी देख लिया। जियोथर्मल की अगर बात करें तो जियोथर्मल में हम देख रहे थे जो कि अर्थ के सरफेस में से निकल रही हीट उससे बनाया जाता है। सबसे पहले अगर देखा गया तो जियोथर्मल एनर्जी जो होती है in the form of hot springs has been used for cooking, heating, bathing for several years. ये देखने देखिए हॉट स्प्रिंग्स काफ़ी सारे जगह पे देखने मिलते हैं। तो हम कहेंगे कि जियोथर्मल एनर्जी जो है ये मणिकरण में है या कुकिंग फूड के कुकिंग चल रहा है यहाँ पे with the help of geothermal energy. ऐसे ही हम कहेंगे कि ये ना हॉट स्प्रिंग्स निकलने लगते हैं जियोथर्मल एनर्जी के। यूएसए जो है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट जियोथर्मल पावर प्लांट का प्रोड्यूसर है अगर देखा गया तो, जिसके बाद न्यूजीलैंड है, आइसलैंड है, फिलीपींस है और सेंट्रल अमेरिका है। इंडिया में अगर देखा गया तो जियोथर्मल प्लांट जो है वो मणिकरण करके जो हिमाचल प्रदेश में वहाँ देखने मिलते हैं, प्यूगा वैली में देखने मिलते हैं, लद्दाख में।
ये है। देखिए जियोथर्मल एनर्जी की काफ़ी सारी चीज़ें बताई गई है। अब यहाँ पे अगर देखा गया तो यहाँ पे अंदर हीट है। हीट के बाद क्या होती है कि यहाँ पे कुछ पानी जैसे मिलने लगता है, तो ये हीट के कारण वो हीट होकर स्टीम के फॉर्म में ऊपर आएगा। ऊपर आने के बाद ये स्टीम का यूज़ करके, ये स्टीम एक तो जो है वो मैंने जैसे आपको बताया कि स्प्रिंग्स के फॉर्म में आ सकता है, या फिर वो पानी को हम अंदर से भी निकाल सकते हैं वेल से। तो ये पानी जो है, ये पानी यहाँ से निकाला जाएगा। अब ये गर्म पानी रहेगा तो वहाँ से भी स्टीम निकलेगी और उससे क्या होगा कि उससे फिर <clears throat> हम कहेंगे कि टर्बाइंस को घुमाया जाएगा। टर्बाइंस को घुमाने के लिए आपको स्टीम की ज़रूरत पड़ती है, तो स्टीम्स का ही यूज़ हो रहा है। न्यूक्लियर में जाओ, कोल में जाओ, थर्मल में जिसमें हम कहेंगे, या फिर जियोथर्मल में जाओ, ये सब के थ्रू फिर जनरेटर्स घुमाए जाएंगे और इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस किया जाएगा। ठीक है, ये एक आपको देखने मिलता है। उसके बाद आखिरी जो एनर्जी आपको देखने मिलती है वो है टाइडल एनर्जी। टाइडल एनर्जी की बात करें तो ये ऐसी एनर्जी है जो जनरेट की जाती है टाइड्स से। ये भी आपको बताता हूँ, उसको टाइडल एनर्जी कहा जाता है, जो टाइड्स आपको समुद्र में या ओशन में देखने मिलती है वो टाइडल एनर्जी जो होती है can be hardness harnessed by building dams at हम कहेंगे narrow openings of the sea. During high tide energy जो होती है हम कहेंगे of the tides is used to turn turbine installed in the dam to produce electricity. Russia, France और गल्फ ऑफ कच्छ जो है ये इंडिया में ऐसे हैं जिसमें हमें बहुत सारे टाइडल मिल फार्म्स देखने मिलते हैं। मैं आपको ये बताता हूँ, इसको डरना नहीं है कि ये क्या यहाँ पे लिखा है, ये मैं आपको एक्सप्लेन भी करता हूँ। ये हम जो वहाँ पे पिक्चर दिया उसके थ्रू देखेंगे। और मैंने एक चीज़ आपको बोल दी थी कि वो आखिरी आखिरी नहीं है, तो आखिरी बायोगैस है आपका। अब देखिए जैसे यहाँ पे ये हर चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक पिक्चर दिख रहा है, इस पिक्चर के थ्रू, इस डायग्राम के थ्रू हम इसे समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे देखने मिलता है कि जैसे यहाँ पे उन्होंने कहा गया है कि <clears throat> यहाँ पे कुछ डैम बनाए गए हैं। डैम में हम जैसे कि देख सकते हैं कि इसमें एक नैरो ओपनिंग है, है ना। ये ये ऐसा डैम बना दिया, डैम के ऊपर से लोग जा रहे हैं, यहाँ पे एक नैरो ओपनिंग है। ये नैरो ओपनिंग जो होती है ये सी में आपको देखने मिलती है। अब सी में क्या होता है, जब हाई टाइड होता है तो एनर्जी टाइड्स जो होती है वो, अब हाई टाइड होगा तो क्या होगा, हाई टाइड में जो लहरें हैं वो बढ़ जाएगी और वो आगे आगे बढ़ेगी और वो इसको घुमाएगी, वो तो होगा। लो टाइड में जो पानी है वो दूर जाने लगे, जैसे जैसे पानी दूर जाने लगेगा तो फिर से दूर जाते वक्त इन टर्बाइंस को वो घुमाएगा, है ना। तो यही है कि ड्यूरिंग हाई टाइड जो एनर्जी होती है टाइड्स की उसको यूज किया जाता है टर्बाइन को घुमाने में, तो हाई टाइड्स के वक्त ये सब आपको देखने मिलता है। लो टाइड में थोड़ा सा पानी दूर चले जाता है तो उस वक्त ये पॉसिबल उतना नहीं हो पाता है, जब पानी दूर दूर जाने लगता है तो वो घूम के रुक जाएंगे, बट हाई टाइड में आपको ये बहुत ज़्यादा यूज़ मिल जाता है। इसलिए ये लिखते हैं कि ड्यूरिंग हाई टाइड एनर्जी जो होती है टाइड्स की उसको यूज़ करते हैं और टर्बाइन को घुमाते हैं। सिंपल है, यहाँ से गुजरेगा पानी हाई टाइड में, बड़े बड़े वेव्स जो आ रही है तो वो तो टर्बाइन को घुमाएंगे ही अपने फोर्स से। तो वही है जैसे पानी के फोर्स आप डैम पे जमा कर रहे हो, उससे पानी को छोड़ रहे हो और टर्बाइंस को घुमा रहे हो, वैसा ही ये है। तो यहाँ देखिए बहुत अच्छी एक आपको फैक्ट दिया हुआ है, जो फर्स्ट टाइडल एनर्जी स्टेशन जो है वो आपको फ्रांस में देखने मिलता है, ये है।
उसके बाद आखिरी जो एनर्जी आपको देखने मिलती है वो है बायोगैस। बायोगैस की बात करें तो ऑर्गेनिक वेस्ट जो होते हैं, जैसे डेड प्लांट्स और एनिमल मटेरियल्स जो होते हैं, एनिमल डंग हो गए या किचन के वेस्ट हो गए, इनको आप गैशियस फ्यूल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इनके थ्रू जो एनर्जी बनाई जाती है इसको बायोगैस कहा जाता है। फिर से याद रखिएगा, डेड प्लांट्स हो गया, एनिमल मटेरियल्स हो गया, एनिमल के डंग हो गए जैसे काउ डंग और ये सब हो गया, किचन से हमारा जो वेस्ट है वो सब निकल जो रहा है उसमें से कुछ गैशियस निकलते हैं, तो उसका यूज करके यहाँ पे बायोगैस को यूज कर सकते हैं। तो ऑर्गेनिक वेस्ट जो होता है उसको डिकम्पोज कराया जाता है, कुछ बैक्टीरियाज डाले जाते हैं उसको डिकम्पोज करता है और फिर इन सबको रखा जाता है बायोगैस डाइजेस्टर में। फिर यहाँ से निकलता है बायोगैस जिसमें मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड होता है। बायोगैस जो होता है वो बहुत अच्छा फ्यूल माना जाता है कुकिंग और लाइटनिंग के लिए हम कहेंगे, और इससे बहुत सारे ऑर्गेनिक मैन्योर भी जो आप फर्टिलाइजर्स और ये सब कहते हैं वो भी यहाँ पे बनाए जा सकते हैं। तो ये सब आपको देखने मिलता है। तो एनर्जी के बारे में आपने अब तक जो चीज़ें पढ़ी, एनर्जी जो है is everywhere, but we can see the harnessing this energy, we can see that harnessing this energy is both difficult as well as costly. हम इसे वेस्ट तो कर नहीं सकते, इसको फालतू का यूज़ भी नहीं कर सकते। अगर देखा गया तो ये बहुत कॉस्टली भी है एनर्जी, तो देखा गया तो हर एक हम कहेंगे each one of us can make difference by not wasting the energy. Waste नहीं करेंगे और हम भी कुछ बदलाव ला सकते हैं। एनर्जी जो सेव की जा रही है इज एनर्जी जनरेटेड, है ना। जो एनर्जी आप सेव कर रहे हैं वही एनर्जी है जो आप जनरेट कर रहे हैं। तो act now and make brighter energy future. यहाँ पे आपकी एनसीईआरटी खत्म नहीं होती, यहाँ मैं आपको रोकूंगा क्योंकि हमें ऊपर की कुछ चीज़ें कंप्लीट करनी थी, वो टेबल जिसमें एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस है। अगर आप विंड एनर्जी को यूज करते हैं तो एडवांटेजेस ये है कि पोल्यूशन नहीं होगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत कम है, एक बार लगा दिया तो सेफ और क्लीन एनर्जी है, पोल्यूशन तो होता ही नहीं है। नॉइस पोल्यूशन इससे होता है, ये पक्का है। विंड मिल जो है ये सेटअप करने में कॉस्टली, एक बार सेटअप कर दिया तो पैसे नहीं लगते एनर्जी बनाने में, ये भी है। रेडियो और टीवी रिसेप्शंस जो होते हैं इसको डिस्टर्ब करते हैं और बर्ड्स के लिए हार्मफुल है, काफ़ी सारे बर्ड्स इसमें मारे जाते हैं। अगला सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी जो है वो कभी खत्म नहीं होती, एडवांटेज है। पॉल्यूटिंग नहीं है, ये भी एडवांटेज है, पॉल्यूशन नहीं करती है। डिसएडवांटेज ये है कि बहुत ज़्यादा हम कहेंगे एक्सपेंसिव है और हम कहेंगे कि डिफ्यूज सोर्स है, अगर देखा गया तो ये आते ही रहती है, आती रहती है, तो हम कहेंगे कि वेस्ट भी काफ़ी हो सकती है। अगली टाइडल एनर्जी, सेम पॉल्यूटिंग नहीं है, इनएग्जॉस्टिबल है। दूसरा है कि टाइडल एनर्जी, टाइडल वाले चीज़ों में या जो आप चीज़ें लगाओगे जनरेटर्स और ये सब टर्बाइंस और ये सब, उस कारण वाइल्ड लाइफ हैबिटेट डिस्ट्रॉय होता है भाई, ये तो है। और वही है कि इसका जो वेस्टेज है वो रोकना भी बहुत मुश्किल है, इसी की तरह सोलर एनर्जी की तरह। न्यूक्लियर एनर्जी जो है ये एडवांटेज, एडवांटेजेस ये है कि बहुत अमाउंट ऑफ एनर्जी बन जाती है, बट रेडियो एक्टिव वेस्ट बहुत निकलते हैं, उसको डिस्पोज ऑफ करना बहुत मुश्किल होता है, बहुत एक्सपेंसिव भी है जनरेट करना इसको। बायोगैस जो है इसके एडवांटेजेस ये है कि लो कॉस्ट है, कम इसमें हो जाता है खर्चे में, ऑपरेट भी इजीली हो जाती है और हम कहेंगे कि बायो वेस्ट का यूज़ भी हो जाता है, वेस्टेज जो उनका यूज़ भी हो जाता है। बट इसके कारण ग्रीन हाउस गैसेस निकलती है, जैसे आपने कुछ पढ़ा था मीथेन और ये सब वहाँ से निकलती है।
Geothermal energy, green house gases जो होती है, जो इफेक्ट होता है उससे, जो ये ऐसी गैसेस होती है जिससे आपका जो टेम्परेचर है वो बढ़ता है, वार्म होते जाता है। आगे आप इसको डिटेल में और पढ़ेंगे ही। जियोथर्मल एनर्जी जो होती है उसका एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस ये है कि क्लीन और इको फ्रेंडली है और हमेशा यूज अवेलेबल तो होती है, अर्थ में से हमेशा हम कहेंगे हीट तो निकलती ही रहेगी। डिसएडवांटेज ये होती है कि located far away from cities, है ना, बहुत दूर दूर होता है, इस कारण हम इसे ट्रांसपोर्ट इजीली नहीं कर सकते, ट्रांसपोर्ट करना बहुत महंगा पड़ता है। तो इस तरह के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस है कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल एनर्जीज के। अभी भी जाने से पहले मैं आपको एक और बार रोकूंगा, ये जितनी भी चीज़ें पढ़ी, चैप्टर काफ़ी बड़ा था, बहुत बड़ा टॉपिक होने के कारण हमें इसे एक जगह पे समराइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमने अब तक क्या-क्या इस टॉपिक इस चैप्टर में पढ़ा है, ये देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमने सबसे पहले जो शुरुआत की थी वो मिनरल्स से की थी, हाँ याद कीजिएगा, मिनरल्स हमने पढ़े थे। मिनरल्स जो हमने पढ़े थे उसमें भी हमने काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ी थी। हमने मिनरल्स क्या होते हैं, टाइप्स ऑफ मिनरल्स पढ़े थे, दो आपने फ्लो चार्ट में बनाए हैं, metallic, non metallic, ferrous, non ferrous, extraction of mineral पढ़ा था जिसमें हमने माइनिंग, ड्रिलिंग, कॉरिंग, है ना, open cast mining, shaft mining ये भी पढ़ा था। उसके बाद हमने मिनरल्स का डिपॉजिट भी देखा था, मिनरल्स का कंजर्वेशन देखा था। दूसरा हमने जो टॉपिक पढ़ा वो पावर रिसोर्सेज था। पावर को हमने पढ़ा, पावर को भी हमने दो टाइप से पढ़ा था, जैसे मिनरल्स दो टाइप से पढ़े थे वैसे ही कन्वेंशनल एंड नॉन कन्वेंशनल, ऐसे पढ़े थे हमने दो। तो कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल आपने यहाँ पे पढ़े आखिरी तक, और इसमें आपने जो जो चीज़ें पढ़ी उसको अच्छे से याद रखिएगा। तो आज का जो टॉपिक था उसका नाम मिनरल एंड पावर था। यहाँ पे मैंने आपको ये अधूरा छोड़ के दिया जानबूझ के, क्योंकि आपको ये फ्लो चार्ट्स पूरे करने हैं, ठीक है। तो आपको कुछ तो होमवर्क होना चाहिए, आप कुछ तो काम करोगे, तो आपका टास्क ये है कि आपको ये जो फ्लो चार्ट मैंने अधूरा छोड़ा इसको आप पूरा करोगे। जो जो आपने पढ़ा पूरे टॉपिक इसको लिखते चलिएगा, आपको रिविजन करने में बहुत ईजी जाएगा, आपके नोट्स में ये चीज़ें होनी चाहिए। उसके साथ साथ आप हम अगले टॉपिक पे तो मिलेंगे ही, बट अगर आप लोगों को मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उस मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब तो आप लोगों ने किया है मुझे पता है, बट दूसरा काम आपको वीडियो को लाइक करना है। लाइक करने में कंजूसी नहीं करना है, और लाइक सिर्फ नहीं करना है, बेल आइकॉन को भी प्रेस करना है ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे और नोटिफिकेशन मिलने के कारण आपके जो वीडियोस है वो मिस नहीं होंगे। तीसरी बात है कमेंट करते रहना है। मैंने आपको बोला है कि भाई आपको जो भी मैं क्वेश्चंस पूछता हूँ उसके आंसर कमेंट में लिखिए, आपको वीडियोस कैसे लगते हैं वो भी आप कमेंट में लिखिए, है ना। आप जितना मुझे मोटिवेट करते रहेंगे उतने ज़्यादा मैं आपको टाइम जो है वो देते रहूँगा, जितना भी आप मुझे मोटिवेट करते रहेंगे। चौथी चीज़ है वीडियोस को शेयर करते रहें, है ना, ताकि सब हमारी हेल्प और भी अच्छे से हो जाए। तो ये सब चीज़ें करना है, उसके अलावा अच्छे से रिवाइज करते रहिए। मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care and have a very good day.